हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम क्लास टेंथ साइंस का Chapter नंबर 7 पढ़ेंगे, Control and Coordination. तो Control को हिंदी में बोला जाता है नियंत्रण और Coordination को बोला जाता है तालमेल, या फिर इसको हम समन्वय भी कहते हैं। प्रीवियस Chapter Life Process में ये हमने ऑलरेडी पढ़ रखा है कि किसी भी लिविंग ऑर्गेनिम्स के लाइफ को मेंटेन रखने के लिए उनके बॉडी में कुछ ना कुछ फंक्शंस होते रहते हैं, चाहे वो लंग्स का हो, चाहे हार्ट का हो या फिर किडनी का हो। तो वो जो फंक्शंस करते हैं तो वो आपस में एक दूसरे के साथ तालमेल बैठा कर करते हैं, ना कि इंडिविजुअली करते हैं। इंडिविजुअली करने का मतलब क्या हो गया कि एक एक करके नहीं करेंगे, कि ऐसा नहीं कि किडनी वर्क कर रहा है, हार्ट शांति से बैठा हुआ है, ठीक है। तो सारे वे एक दूसरे से तालमेल बैठा कर ही वे फंक्शंस को कर रहे होते हैं। तो that is यहाँ पे जो Coordination बोला जा रहा है, तो वही बॉडी पार्ट्स में जितने भी हमारे बॉडी पार्ट्स होंगे, चाहे वो ऑर्गन्स होंगे, तो वे साथ ये सारे के सारे बॉडी ऑर्गन्स या बॉडी पार्ट्स जो होते हैं एक साथ तालमेल बैठा के, यानी कि Coordination के साथ वर्क करते हैं। और इनको कोई ना कोई Control भी करता होगा इन ऑर्गन्स को या फिर बॉडी पार्ट्स को। तो ये सब के बारे में अभी हम इस Chapter में पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम इस वाले एग्जाम्पल के साथ जो कि हमारे ncert बुक में दिया हुआ है, ठीक है। तो ncert के आधार पर हम सभी चीज़ों को समझने का कोशिश करेंगे। सो, इसमें दिया गया है कि we see if something moving, हम किसी चीज़ को मूव करते हुए देखते हैं तो हम उसको अलाइव समझते हैं, यानी कि जीवित समझते हैं। Some of these movements happens due to growth. कुछ मूवमेंट्स ऐसे होते हैं जो कि ग्रोथ की वजह से होते हैं। जैसे कि एग्जांपल दिया गया है कि जो सीड होते हैं वो जर्मिनेट होते हैं और ग्रोज होते हैं। पहले सीड क्या होगा, इस तरह से उगता है, देन धीरे धीरे ये इस तरह से ग्रो करता है। सो, आगे इसमें दिया गया है वही चीज़ कि but some movement is not about to growth. कुछ मूवमेंट ग्रोथ की वजह से नहीं होते हैं, जैसे कैट का रनिंग करना, बच्चे का झूले में झूलना, या फिर बफेलो का कर्ड च्यूइंग करना। तो इनमें किसी भी तरह का कोई मूवमेंट नहीं हो रहा है, लेकिन फिर भी ये सारे मूव होते हैं और इनको हम अलाइव कहते हैं, ये इनको जीवित मानते हैं। तो ये जो यहाँ पे मूवमेंट हुआ है, इनको जो भी इनके बॉडी पार्ट्स हैं वो वर्क कर रहे हैं, तो उनको कौन सिग्नल दे रहा है, कौन मैसेजेस दे रहा है, जिसके वजह से ये वर्क कर रहे हैं। तो आगे हम इन सब के बारे में पढ़ेंगे। अब जैसे यहाँ पे जो बिल्ली दौड़ रही थी तो वो क्यों दौड़ी होगी, तो सबसे पहले ये क्या किया होगा कि एक रैट है उसको देखा होगा, तो देखने का काम आँख किया, देन ये आँख जो है वो ब्रेन को ये सिग्नल भेजी होगी, फिर ब्रेन क्या क्या होगा कि पूरे बॉडी पार्ट्स में वो वाला सिग्नल भेजा होगा। तो कुछ इस तरह से जो है हमारे बॉडी के पार्ट्स और ऑर्गन्स जो होते हैं वो वर्क करते हैं, ठीक है। आगे यहाँ पे दिया गया है कि what is control and coordination. तो हमने ये ऊपर में ही जैसे कि आप लोग को बता दिया है कि when various parts of a body working in a regulated manner, जब हमारे बॉडी के अलग-अलग पार्ट्स एक रेगुलेटेड मैनर में यानी कि एक साथ तालमेल बिठाकर एक Coordination के साथ अगर वो वर्क करते हैं तो इसी को हम Control and Coordination कहते हैं।
अब आगे इसमें दिया गया है कि प्रीवियस Chapter में जो कि हमने Life प्रोसेस इससे पहले वाला Chapter पढ़ा है, तो उसमें हमने चार तरह के सिस्टम्स के बारे में पढ़ा है, digestive system, circulatory system, respiratory system और एक्सक्रीटरी सिस्टम। अब Control and Coordination ये वाली जो Chapter है इसमें हम दो और सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे, that is nervous system and endocrine system. और एक टॉपिक और हम कवर करेंगे हार्मोन्स। हार्मोन्स प्लांट्स और एनिमल्स दोनों में ही पाए जाते हैं, तो दोनों के बारे में हम पढ़ेंगे। एनिमल्स दैट इज़ हम यहाँ पे ह्यूमन भी बोल सकते हैं, क्योंकि human is also a socio animal, तो एनिमल्स के जगह पे हम ह्यूमन के बारे में ही पढ़ेंगे। और नर्वस सिस्टम सिर्फ एनिमल्स में होगा, दैट इज़ ह्यूमन में होगा। तो नर्वस सिस्टम या फिर Endocrine System सिर्फ हम ह्यूमन में पढ़ेंगे, प्लांट्स में नहीं पढ़ेंगे। ठीक है, तो क्या पढ़ना है हमें यहाँ पे पता चल गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं नर्वस सिस्टम से। तो नर्वस सिस्टम का जो इम्पोर्टेंट ऑर्गन है वो कौन-कौन सा है, तो ब्रेन है, स्पाइनल कॉर्ड है और नर्व्स है। यहाँ पे फिगर में आप देख ही सक रहे हो कि यहाँ पे ये वाली ब्रेन है और ये वाला स्पाइनल कॉर्ड है, ये बीचों बीच जो आपको दिखाई दे रहा है सेंटर में, और यहाँ पे जो आपको वायर टाइप में दिखाई दे रहा है ब्लू ब्लू कलर में, ये सब सारे नर्व्स होते हैं। ठीक है, अब देखा जाए तो ब्रेन और जो स्पाइनल कॉर्ड होता है ना, ये बॉडी के एकदम मिडिल में होता है, सेंटर में होता है। तो इस वजह से इन दोनों को, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड को सेंट्रल नर्वस सिस्टम भी हम कहते हैं, शॉर्ट में इसको सी एन एस बोला जाता है। और नर्व्स को बोला जाता है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, क्योंकि ये साइड साइड में होते हैं। ओके, चलो आगे यहाँ पे कुछ हम टर्म्स को हम समझते हैं जिससे कि ये Chapter को समझने में आपको ज़्यादा आसानी होगी। तो यहाँ पे दिया गया है न्यूरॉन। न्यूरॉन क्या होते हैं? तो neurons are the special type of cells found in the organs of nervous systems. Nervous systems के ये जो ऑर्गन्स थे, ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड और नर्व्स, तो इनमें एक तरह का स्पेशल सेल प्रेजेंट रहता है। ठीक है, चाहे वो नर्व्स में हो, चाहे वो स्पाइनल कॉर्ड में हो या फिर ब्रेन में हो, इनमें एक तरह का स्पेशल सेल्स होता है जिसको हम न्यूरॉन्स कहते हैं। ठीक है, सो आगे इसमें दिया गया है कि neurons are also known as unit of nervous system. Neurons को यूनिट ऑफ नर्वस सिस्टम भी कहते हैं। ऐसा क्यों है? क्योंकि इनके सभी ऑर्गन्स में, चाहे वो नर्व्स हो, स्पाइनल कॉर्ड हो या फिर ब्रेन हो, इनके सभी ऑर्गन्स में, नर्वस सिस्टम के सभी ऑर्गन्स में एक स्पेशल टाइप का सेल पाया जाता है। तो इस वजह से न्यूरॉन को यूनिट ऑफ नर्वस सिस्टम कहते हैं। दैट इज़ कि नर्व्स में भी न्यूरॉन प्रेजेंट है, स्पाइनल कॉर्ड में भी न्यूरॉन्स है, ब्रेन में भी न्यूरॉन्स है, यानी कि न्यूरॉन्स के सेल हैं। तो इस वजह से इनको यूनिट ऑफ नर्वस सिस्टम भी कहते हैं। अगर हम टाइप्स ऑफ न्यूरॉन का बात करें तो ये तीन टाइप के होते हैं। सेंसरी न्यूरॉन, रिले, इसको हम इंटर न्यूरॉन भी कहते हैं, दो बार मत लिखना, यहाँ पे मैंने दो बार लिख दिया है न्यूरॉन को। और एक होता है मोटर न्यूरॉन। अब ये किस तरह से वर्क करते हैं तो आगे हम समझेंगे। फिलहाल यहाँ पे ये देख लो कि जो सेंसरी न्यूरॉन होता है वो कहाँ होता है हमारे बॉडी में, ठीक है।
देखो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा ये वाला एक वायर की तरह, ठीक है, इसको देखने का कोशिश करो। यहाँ पे मैं कलर को ना थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ ताकि आपको समझ में आ सके, ठीक है। देखो ये वाली जो आपको लाइन दिखाई दे रही है एक इलेक्ट्रिक सर्किट के जैसा, तो यहाँ पे ये जो वर्क भी होगा ना एक इलेक्ट्रिक इम्पल्स की तरह ये वर्क भी करता है। आगे हम इसके बारे में अच्छे से और समझेंगे। फिलहाल अभी यहाँ पे इसको समझो कि एक सर्किट टाइप में जो आपको दिख रहा है एक वायर टाइप में, तो ये वाली है सेंसरी न्यूरॉन, ठीक है, जो कि हम लोग का फर्स्ट टाइप था। इसके बाद इसमें एक मिडिल में इसका देखो यहाँ पे एक रहता है रिले न्यूरॉन, इसको हम इंटर न्यूरॉन भी कहते हैं। रिले ने रेस का आपने नाम सुना होगा, रिले रेस। रिले रेस क्या होता है, जैसे अगर हम कोई चीज़ पकड़ के जाते हैं, दौड़ते हैं, फिर उसको हम किसी और को देते हैं, फिर वो उसको किसी और को देता है, तो बिल्कुल इसी तरह से यहाँ पर भी ये जो एक न्यूरॉन आया तो यहाँ पे फिर ये जो सिग्नल यहाँ से लाएगा, फिर यहाँ से ये इसको सिग्नल पहुँचाएगा, और इसके बाद ये जो मोटर न्यूरॉन है, ये मोटर न्यूरॉन है, ठीक है, इसके आगे वाला वायर, तो ये आगे जो भी मैसेजेस है वो इफेक्टर तक पहुँचाता है। ये हम आगे रिफ्लेक्स एक्शन में पढ़ेंगे। तो यहाँ पे ये समझ में आ चुका है कि सेंसरी न्यूरॉन कहाँ पे रहता है, रिले न्यूरॉन कौन सा है और मोटर न्यूरॉन कौन सा है, ठीक है, यहाँ पे समझ में हमें आ चुका है। चलो यहाँ पे अब हम ये देखते हैं कि जो सेंसरी न्यूरॉन है ये क्या है। तो जैसे हमारे पांच सेंस ऑर्गन्स हैं ना, तो वही है सेंसरी न्यूरॉन्स। पांच जो हमारे सेंस ऑर्गन्स हैं, कौन कौन से सेंस ऑर्गन्स हैं, तो ईयर है, आइज़ है, नोज़ है, टंग है और स्किन है, यही पांच सेंस ऑर्गन्स हैं। तो ईयर से हम क्या करते हैं, साउंड कोई भी चीज़ को सुनते हैं। आइज़ से क्या करते हैं, कोई भी ऑब्जेक्ट में लाइट पड़ता है तो उसको हम देख पाते हैं। नोज स्मेल का काम करता है, टंग टेस्ट का काम करता है और स्किन टच का काम करता है। मतलब किसी चीज़ को हम छू के देखते हैं, दैट इज़ स्किन. कोई ऑब्जेक्ट है उसको हमने टच करके देखा कि वो हॉट है या फिर कोल्ड है, तो ये हमें कैसे पता चलता है, तो हमारे स्किन के ही थ्रू पता चलता है। तो बस वही है। अब इन सब में एक स्पेशल टाइप का रिसेप्टर्स होता है, ठीक है, एक स्पेशल टाइप का रिसेप्टर्स होता है। पहले समझ लो कि रिसेप्टर्स होता क्या है, फिर आगे हम समझेंगे कि कौन से पार्ट में कौन-कौन सा रिसेप्टर्स होता है। तो रिसेप्टर्स के बारे में दिया गया है कि they are group of cells which are present in all these sense organs. जितने भी हमारे सेंस ऑर्गन्स थे वो पांचों ही टाइप के सेल्स, सेंस ऑर्गन्स में रिसेप्टर्स होते हैं, जो कि एक ग्रुप ऑफ सेल्स होते हैं, ओके। और उनका क्या काम है, क्या रोल है इन रिसेप्टर्स का, तो they can detect change in environment. Environment में जो भी चेंज आएगा तो उसको डिटेक्ट करेंगे, यानी कि उसका पता लगाएंगे। जैसे कहने का मतलब क्या है कि अभी जैसे आप समझ सपोज करो कि वीडियो देखने से पहले आप शांति से बैठे हुए होंगे, लेकिन जैसे ही आपने इस वीडियो को प्ले किया तो एक इन्वायरमेंट में चेंज आया, आपके कानों ने उस आवाज़ को सुना, तो इस तरह के जो भी होंगे वो एक क्या हुआ कि आपके ईयर में क्या है, एक तरह का रिसेप्टर्स प्रेजेंट है, ठीक है, जो कि डिटेक्ट कर रहा है आपकी आवाज़ को, आपकी आवाज़ को पता कर रहा है। तो यहाँ पे एक तरह से इन्वायरमेंट में चेंज हुआ, ओके।
तो जितने भी हमारे सेंस ऑर्गन्स में है उनमें एक स्पेशल टाइप का एक रिसेप्टर्स होता है, यानी कि ग्रुप ऑफ सेल्स होते हैं। जैसे ईयर है तो ईयर में जो रिसेप्टर रहता है वह फोनो या फिर इसको हम ऑडियो रिसेप्टर्स भी कहते हैं। आइज़ में फोटो रिसेप्टर्स रहता है, नोज़ में ओल्फैक्टरी रिसेप्टर्स रहता है, टंग में गुस्टेटरी रिसेप्टर्स रहता है और स्किन में देखो स्किन के जो रिसेप्टर्स हैं इनके अलग अलग नाम हैं। थर्मो भी कह कह सकते हैं, थिग्मो भी कह सकते हैं, टेंगो भी कह सकते हैं। कहीं कहीं अलग अलग जगहों पे आपको अलग अलग नामों से भी देखने को मिलेगा। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है कि हमने थिग्मो पढ़ा था यहाँ पे टेंगो दे दिया है, हमने थर्मो पढ़ा था यहाँ पे थिग्मो दे दिया है, अलग अलग इनके नाम होते हैं, ठीक है। तो आप इन तीनों में से कोई भी नाम से स्किन के रिसेप्टर को जान सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे ये सब सारे रिसेप्टर्स होते हैं जो कि पता करते हैं हमारे इन्वायरमेंट में क्या चेंजेस हुए हैं, ओके। अब देखो यहाँ पे कुछ और इंपॉर्टेंट टर्म्स दिया गया है, इसको समझते हैं। Stimulus, what is stimulus? Stimulus क्या होता है? तो यहाँ पे जैसे हमने बताया कि रिसेप्टर्स क्या किए थे कि ये पता किए थे कि हमारे इन्वायरमेंट में क्या चेंजेस हुए हैं। तो जो चेंज हुआ, जैसे हीट के वजह से चेंज हुआ है, ठीक है, या फिर कोल्ड के वजह से चेंज हुआ है, तो दैट इज़ स्टिम्युलस, ठीक है। जो भी हम डिटेक्टेबल चेंज पाते हैं हमारे इन्वायरमेंट में तो वही स्टिम्युलस है। जैसे हॉट क्या हो गया, गर्म हो गया, या फिर हीट हो गया, वो क्या एक तरह का स्टिम्युलस है। कोल्ड हो गया स्टिम्युलस, सॉफ्ट हो गया, लाउड साउंड हो गया। इन्वायरमेंटल चेंजेस के लिए जो भी जिम्मेदार होगा तो वही है स्टिम्युलस, ठीक है। तो स्टिम्युलस यहाँ पे समझ में आ चुका होगा। आगे दिया गया है रिस्पॉन्स। रिस्पॉन्स क्या होता है? तो the reaction of our body to these changes. यहाँ पे हमने जो अभी चेंजेस देखे, जैसे हॉट के वजह से, हीट के वजह से अगर कोई चेंजेस आया, जैसे हमारी बॉडी ने, यहाँ पे देख लो एग्जांपल के थ्रू समझाया गया है। मान लो कि हमारी बॉडी ने किसी चीज़ को टच किया, हैंड ने टच किया, तो जैसे ही हमें पता चला कि वो गर्म है, हॉट है, तो सडनली हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक रिएक्शन लेंगे। तो हमारी बॉडी क्या करती है, एक रिएक्शन लेती है, ठीक है। अगर हमारे लिए वो हानिकारक होता है, यानी कि हो सकता है उससे हमें इंजर इंजर्ड हो सकते हैं हम, उससे उसके वजह से हमारी इंजरी हो सकती है, तो हम उस चीज़ को तुरंत हटा लेंगे, मतलब सडन रिएक्शन हम तुरंत करते हैं, दैट इज़ रिस्पॉन्स. रिस्पॉन्स का मतलब क्या है कि जो भी चेंजेस होंगे हमारे इन्वायरमेंट में, इन्वायरमेंट का मतलब आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा, इन्वायरमेंट में चेंजेस का मतलब, ठीक है। तो हमारे इन्वायरमेंट में जो भी चेंजेस होंगे तो उससे जो भी हमारी बॉडी रिएक्शन करेगी तो उस रिएक्शन को हम रिस्पॉन्स कहते हैं। चाहे इसमें से हाथ को हटाना हो, जैसे हम हाथ को हटा लिए, दैट इज़ रिस्पॉन्स, एक रिएक्शन किया हमारी बॉडी, हाथ को हटा लिया, ठीक है। इसी तरह से हो सकता है कि आपके आसपास में लाउड साउंड, बहुत ज़्यादा से साउंड आपके आसपास में सुनाई दे रहा हो, तो आप कोशिश करो क्योंकि उस साउंड से बचने का, तो हो सकता है अपना रूम का दरवाज़ा भी आप बंद कर दो उस साउंड से बचने के लिए। तो वो क्या हुआ, आपकी बॉडी ने एक रिस्पॉन्स किया, ठीक है, वो वहाँ पर भी एक तरह से रिएक्शन किया अपनी आपकी बॉडी ने उस दरवाजे को बंद करने का भी क्या किया, एक तरह से रिस्पॉन्स ही किया, रिएक्शन दिया।
तो बस यही है स्टिम्युलस एंड रिस्पॉन्स, यहाँ तक आपको समझ में आ चुका होगा। अब यहाँ पे एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ दिया गया है कि जो रिस्पॉन्स होते हैं वो मेनली तीन टाइप्स के होते हैं। एक होता है वॉलंटरी रिस्पॉन्स, एक दूसरा होता है इनवॉलंटरी और थर्ड होता है रिफ्लेक्स एक्शन। तो वॉलंटरी क्या होता है, तो वॉलंटरी जो है इनको Control करता है फोर ब्रेन, ठीक है। वॉलंटरी रिस्पॉन्स जो भी होंगे तो इनको फोर ब्रेन जो है Control करता है। ये हम आगे जब ब्रेन वाला पार्ट पढ़ेंगे तो ये आपको उस टाइम में बताऊंगा, ठीक है, किस तरह से फोर ब्रेन जो होता है वो Control करता है वॉलंटरी एक्शन को, ठीक है, यानी रिस्पॉन्स को। और इनवॉलंटरी Control करता है मिड या फिर इसको हम हिंड ब्रेन कहते हैं, ठीक है, मिड या फिर हिंड ब्रेन इनवॉलंटरी को Control करता है। एग्जाम्पल भी यहाँ पे दिया गया है, देख लो वॉलंटरी का, जैसे चाहे वो बात करना हो, चाहे लिखना हो, चाहे पढ़ना हो, चाहे चलना हो, तो ये सब सारे वॉलंटरी के एग्जाम्पल्स हैं जो कि फॉर ब्रेन Control करता है। और इनवॉलंटरी का मतलब जैसे हार्ट बीट है, वॉमिटिंग है, ये इनवॉलंटरी होते हैं। ओके, तो ये सब यहाँ पे ये दोनों जो दिया गया है वॉलंटरी और इनवॉलंटरी, तो ये हम ब्रेन में पढ़ेंगे। अब आगे यहाँ पे जो रिफ्लेक्स एक्शन दिया गया है तो इसको अभी पे हम यहीं पे देख लेंगे, क्योंकि इसको Control कौन करता है, स्पाइनल कॉर्ड। स्पाइनल कॉर्ड बहुत ज़्यादा नहीं है तो इस वजह से इस चीज़ को हम यहीं पे इसको ख़त्म करेंगे। स्पाइनल कॉर्ड को Control कर, स्पाइनल कॉर्ड Control करता है रिफ्लेक्स एक्शन को। जैसे सडनली कोई रिएक्शन होता है, तुरंत अगर कोई रिएक्शन होगा तो उस पर जो भी रिस्पॉन्स हम करेंगे, जो भी रिएक्शन देंगे, तो उसे कहते हैं हम रिफ्लेक्स एक्शन। आगे इसके डेफिनेशन को भी हम समझेंगे, ठीक है। जो भी इमरजेंसी सिग्नल हमें मिलता है तो उस पर हम कुछ ना कुछ रिएक्ट करते हैं, और ये जो रिएक्शन होता है ना, ये ब्रेन तक नहीं पहुंच पाता है, क्योंकि एक तरह का इमरजेंसी सिग्नल होता है, तुरंत एक्शन लेना पड़ता है, तो ये एक्शन स्पाइनल कॉर्ड ले लेता है, जो भी एक्शन लेना रहेगा। तो रिफ्लेक्स एक्शन को चलो यहाँ पे हम अच्छे से समझते हैं। सो रिफ्लेक्स एक्शन में दिया गया है quick and sudden response of the body to a stimulus. Stimulus यानी कि वही कोई हॉट या फिर गर्म चीज़, ठीक है, या ठंडा चीज़ भी हो सकता है, लाउड म्यूजिक हो सकता है। ये हमने आप लोग को ऑलरेडी अभी बता दिया स्टिम्युलस क्या होता है। तो जब भी आ, किसी स्टिम्युलस के थ्रू, जब भी कोई स्टिम्युलस के कारण हमारी बॉडी रिस्पॉन्स कुछ भी करती हो अचानक से या फिर तुरंत से, तो उसमें हम क्या कहते हैं कि वो एक तरह का रिफ्लेक्स एक्शन हुआ। इसी को हम रिफ्लेक्स एक्शन कहते हैं कि स्टिम्युलस के वजह से, स्टिम्युलस के कारण हमारी बॉडी एक तरह से तुरंत या फिर क्विक रिस्पॉन्स करती है, दैट इज़ रिफ्लेक्स एक्शन. जैसे एग्जाम्पल में दिया गया है withdrawal of hand on touching the hot plate. जब हम किसी हॉट प्लेट को छूते हैं तो हमारी हाथ जो होती है उसको तुरंत हटा लेती है। तो ये रिफ्लेक्स एक्शन किस तरह से वर्क करता है, तो चलो हम इस डायग्राम के थ्रू अच्छे से समझते हैं।
यहाँ पे हमें ज़्यादा अच्छे से और समझ में आएगा क्योंकि हमने ऑलरेडी सेंसरी न्यूरॉन के बारे में पढ़ लिया है। न्यूरॉन के टाइप्स में तीन तरह के न्यूरॉन के टाइप्स थे, एक तो था सेंसरी न्यूरॉन, दूसरा था मोटर न्यूरॉन और थर्ड था रिले न्यूरॉन। तो इसके बारे में जब हमने पढ़ लिया है तो यहाँ पे हमें ये जो डायग्राम अच्छे से समझ में आएगा और रिफ्लेक्स एक्शन भी हम अच्छे से समझ सकते हैं। तो यहाँ पे हमने रिसेप्टर्स के बारे में भी इनफैक्ट पढ़ लिया है, तो अब यहाँ पे ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि कैसे ये वर्क होता है, रिफ्लेक्स एक्शन कैसे फंक्शन करता है। तो सपोज कर लो कि यहाँ पे एक हॉट प्लेट है जो कि एक स्टिम्यूली हम बोल सकते हैं। हॉट प्लेट हमें पता चल गया कि जो प्लेट है वो गर्म है, that is कि ये एक स्टिम्यूली हो गया या फिर स्टिम्युलस आप बोल सकते हो। और हमारे हैंड में स्किन है तो स्किन में प्रेजेंट रहता है रिसेप्टर। अब जैसे ही हम उसको छुए तो इन्वायरमेंट में एक चेंज हुआ, हमें पता चल गया, हमारे स्किन को पता चल गया कि हाँ ये गर्म है, इन्वायरमेंट में एक चेंजेस हुआ है। तो ये जो सिग्नल है, ठीक है, ये जो सिग्नल है ये यहाँ पे ये जो सेंसरी न्यूरॉन आपको दिखाई दे रहा है, इस सेंसरी न्यूरॉन के थ्रू आ जाता है ये वाली जो सिग्नल, ये स्पाइनल कॉर्ड तक आ जाता है। अब यहाँ पर ये जो स्पाइनल कॉर्ड है ये क्या करेगा, तो जो भी इसमें से सेंसरी न्यूरॉन से सिग्नल आया था, देखो सिग्नल आने का जो काम होगा वो सेंसरी न्यूरॉन से होगा और जो वर्क करेगा यानी कि जो मैसेज पहुँचाएगा वो मोटर न्यूरॉन करेगा, ठीक है। तो जो भी सिग्नल आया सेंसरी न्यूरॉन के थ्रू इस स्पाइनल कॉर्ड के पास, तो अब स्पाइनल कॉर्ड क्या करेगा, यहाँ से मैसेजेस पहुंचाएगा इस मोटर न्यूरॉन के थ्रू। एक हमारे मसल्स में अफेक्टर लगा हुआ रहता है उसको। अब अफेक्टर क्या करेगा कि उसको लग रहा है कि इससे हमारी इंजरी हो रही है, तो उसको वो तुरंत हटाने का कोशिश करेगा, एक सडन रिएक्शन लेगा, ठीक है। तो that is reflex action, okay. अब एक चीज़ और समझो कि यहाँ पे ये जो मैसेज गया था, ठीक है, यानी कि एक जो सिग्नल गया था इस सेंसरी न्यूरॉन के थ्रू, तो ये जो सिग्नल जाता है या फिर हम बोल सकते हैं जो मैसेज जाता है वो इलेक्ट्रिक इम्पल्स के फॉर्म में जाता है। इलेक्ट्रिक इम्पल्स के फॉर्म में, जैसे इलेक्ट्रिक वायर में कैसे जो करंट फ्लो होता है बहुत तेज़ी से होता है, इसी तरह हमारे बॉडी में भी एक तरह से इम्पल्स फ्लो होता है, दैट इज़ इलेक्ट्रिक इम्पल्स। तो जो हमारे न्यूरॉन के बारे में, नर्व सेल्स के बारे में ऊपर आप, आपको दिखाया था ना कि इस तरह से ब्लू ब्लू कलर का था, पूरे बॉडी में है, तो इन्हीं वायर्स के थ्रू, इनके थ्रू जो होता है ये इलेक्ट्रिक इम्पल्स के थ्रू जो भी मैसेजेस है या फिर जो भी सिग्नल्स है वो जाते हैं, ठीक है। तो यहीं से जो भी यहाँ से आपके मैसेजेस या जो सिग्नल्स हैं वो आ रहे थे, तो यहाँ से एक इलेक्ट्रिक इम्पल्स के थ्रू आता है, यानी कि बहुत तेज़ी से आता है, ठीक है, बहुत फास्टली आएगा और तुरंत ये यहाँ पे स्पाइनल कॉर्ड में आया। स्पाइनल कॉर्ड में आने के बाद ये तुरंत इस मोटर न्यूरॉन के थ्रू अफेक्टर के पास मैसेज पहुँचा दिया। अब ये अफेक्टर क्या करेगा, तुरंत रिएक्शन लेगा। तो बस यही चीज़ है जो कि हमें रिफ्लेक्स एक्शन में पढ़ना है, ठीक है।
दूसरा भी इसमें एक एग्जाम्पल दिया गया है नी जर्क। नी जर्क यानी कि जब आपके घुटने के पास अगर थोड़ा सा किसी हार्ड ऑब्जेक्ट से अगर उसको हिट करो हल्का सा, तो आपकी जो पैर होती है वो सडनली कुछ ना कुछ रिएक्शन करेगी। करके देख लेना आप लोग, थोड़ा सा हार्ड ऑब्जेक्ट से हिट करके देख लेना, मत करना, लग जाएगा, ठीक है। तो रिफ्लेक्स एक्शन यहाँ पे ख़त्म हो गया है। आगे आते हैं रिफ्लेक्स आर्क। तो रिफ्लेक्स आर्क क्या है, ये तो बहुत ही आसान है। जिस पाथ के थ्रू यानी कि जिस रास्ते से ये वाली जो रिफ्लेक्स एक्शन वर्क कर रही थी, तो बस वही है रिफ्लेक्स आर्क, ठीक है। रिफ्लेक्स आर्क बहुत ही आसान है, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। जिस रास्ते से जा रही थी, इस पाथ से जा रही थी ना, इसी पाथ से ना इलेक्ट्रिक इम्पल्स फ्लो हो रहा था, तो इस पाथ को ही हम रिफ्लेक्स आर्क कहते हैं। चलो इसको हम फ्लो चार्ट के द्वारा जल्दी से समझते हैं। सो यहाँ पे दिया गया है स्टिम्युलस, जो रिफ्लेक्स एक्शन है उसका हम फ्लो चार्ट समझ रहे हैं, ठीक है, किस तरह से वर्क करता है, जल्दी से इसको समझ लेते हैं। ऑलरेडी हम समझ चुके हैं, बट फ्लो चार्ट के द्वारा भी यहाँ पे मैं बता दे रहा हूँ। तो यहाँ पे दिया गया स्टिम्युलस जो कि हीट हो गया, ठीक है। ये क्या किया था कि रिसेप्टर के थ्रू पता चला कि ये हीट है, स्किन डिटेक्ट कर लिया हीट को। अब रिसेप्टर हमारे हैंड में प्रेजेंट था, तो वो सेंसरी न्यूरॉन के थ्रू जो मैसेजेस है वो पहुंचा देता है स्पाइनल कॉर्ड के पास। स्पाइनल कॉर्ड तुरंत रिएक्शन लेता है और रिएक्शन लेने के बाद मोटर न्यूरॉन के थ्रू अफेक्टर को मैसेज पहुंचा देता है। हमारे मसल्स में, हैंड के मसल्स में अफेक्टर प्रेजेंट था, तो वहाँ पे वो जो अफेक्टर के पास मैसेजेस था तो वो पहुंच गया। अब ये क्या करेगा, तुरंत रिस्पॉन्स करेगा, उसको विथड्रॉल करेगा, जो भी हाथ गर्म ऑब्जेक्ट में था उसको वो हटा लेगा। तो बस यही है, ओके। तो अभी हमने जो इतना न्यूरॉन के बारे में पढ़ा, तो इसका स्ट्रक्चर सर कैसा होता है, तो यहाँ पे स्ट्रक्चर देख लो, न्यूरॉन का जो स्ट्रक्चर है वो कैसा होता है, कहाँ कहाँ क्या क्या चीज़ें होती है। तो ये न्यूरॉन का स्ट्रक्चर है, न्यूरॉन कुछ इसी तरह से रहता है। और हमेशा याद रखना कि जो न्यूरॉन्स होते हैं वो हमेशा कनेक्टेड नहीं होंगे, पूरी तरह से कनेक्टेड नहीं होते हैं। बीच बीच में एक देखा जाए तो यहाँ पे जो फिगर है इसको इधर इधर मैंने बनाया हुआ है, यहाँ पे देख लो, ठीक है। बीच बीच में ना इस तरह से यहाँ पे स्पेस भी होते हैं, देखो ये पूरी तरह से ये कनेक्टेड नहीं होता है। तो आगे हम इसमें समझेंगे, ठीक है। जो भी स्ट्रक्चर के न्यूरॉन है इसमें आगे मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। तो ये न्यूरॉन का स्ट्रक्चर है, यहाँ पे ये सब आपको जो दिखाई दे रहा है ये सब सारा क्या है, डेंड्राइट है, ठीक है, एक रूट की तरह आपको दिखाई दे रहा होगा, तो इसी को डेंड्राइट बोला जाता है। बीच में आपको पता ही है कि ये सब सारा साइटोप्लाज्म होता है जो लिक्विड के फॉर्म में आपको दिखाई दे रहा है, और बीचों बीच जो रहता है वो तो हमें पता ही है न्यूक्लियस होता है। अब यहाँ पे ये जो है ये एक्सॉन है, ठीक है, यहाँ पे ये जो दिखाई दे रहा है ये एक्सॉन इनको इसको बोला जाता है। और एक्सॉन के अंदर ही देखो इस तरह से न्यूक्लियस जैसा कुछ एक सेल टाइप में होता है, उसको हम स्कोनन सेल कहते हैं। और सबसे एंडिंग में रहता है नर्व एंडिंग, जिसको हम एक्सॉन एंड्स भी कहते हैं, ठीक है, इनको हम एक्सॉन एंड्स या फिर नर्व एंडिंग भी बोल सकते हैं। तो ये यहाँ पे स्ट्रक्चर हो गया न्यूरॉन का।
इसमें हो सकता है कि फिगर भी बनाने के लिए एग्जामिनेशन में आ जाए, तो इस वजह से इसको याद रखना कि यह डेंड्राइट, एक्सॉन, नर्व एंडिंग या फिर नर्व एंड्स कुछ भी एक लिख लेना, और साइटोप्लाज्म, न्यूक्लियस, ये सब तो पता ही है। चलो यहाँ पे देख लो कि जो न्यूरॉन के स्ट्रक्चर होते हैं उसके तीन मेन पार्ट्स होते हैं। तीन मेन पार्ट्स, तो पहला मेन पार्ट क्या है, डेंड्राइट है। दूसरा मेन पार्ट है सेल बॉडी या फिर एक्सॉन, ये वाला। और थर्ड जो मेन पार्ट है वो नर्व एंडिंग या फिर नर्व एंडिंग में सिनैप्स वहाँ पे प्रेजेंट होंगे। अभी आप लोगों को मैं बताऊंगा जो भी गैप होता है दो न्यूरॉन के बीच का, तो उसको हम सिनैप्स कहते हैं, ठीक है। तो ये तीन मेन पार्ट्स होते हैं। डेंड्राइट क्या होता है, तो इसमें इंफॉर्मेशन एक्वायर्ड होता है, यानी कि इंफॉर्मेशन जो भी है वो आता है इन्हीं के थ्रू। आगे दिया गया है कि cell body and axon, cell body और एक्सॉन जो कि मैंने यहाँ पे आप लोग को बताया था, तो इसका क्या रोल है, तो दिया गया है कि information travels as an electrical impulse. जो इन्फॉर्मेशन है जो कि डेंड्राइट ने रिसीव किया था, तो वो सेल बॉडी यानी कि एक्सॉन के थ्रू जो भी इलेक्ट्रिक इम्पल्स के थ्रू है वो ट्रेवल करता है, ठीक है। जो भी इन्फॉर्मेशन मिला यानी जो भी मैसेज मिला, सिग्नल मिला, वो इलेक्ट्रिकल इम्पल्स के थ्रू यानी कि एक्सॉन के थ्रू जो होते हैं वो ट्रेवल करते हैं। और थर्ड में दिया गया है सिनेप्स। तो सिनेप्स जैसे कि मैंने अभी आप लोग को बताया और दिखाया भी था कि ये था सेंसरी न्यूरॉन और ये था मोटर न्यूरॉन, और बीच में यहाँ पे रहता है रिले न्यूरॉन। तो इसको ये दोनों सेंसरी न्यूरॉन और मोटर न्यूरॉन के बीच में जो रिले न्यूरॉन है, आप यहाँ पे देख रहे होगे बीच में एक गैपिंग है, ठीक है। ये पूरी तरह से जुड़ा हुआ नहीं रहता है, बीच में इस तरह से खाली रहता है। तो यहाँ पे ये जो ब्लैंक एरिया आप लोगों को दिखाई दे रहा है, तो इसी को कहा जाता है सिनेप्स, सिनेप्स उसको बोला जाता है, ठीक है। इसमें क्या होता है तो इसको देख लो यहाँ पे, तो दिया गया है part where electrical signal is converted into chemical message. यहाँ पे जो एक इलेक्ट्रिकल इम्पल्स का एक सिग्नल आ रहा था, तो यहाँ पे आने के बाद अब यहाँ से तो जैसे इलेक्ट्रिक सर्किट में क्या होता है कि अगर कोई सर्किट इस तरह से यहाँ पे ब्रेक हो गया तो आगे क्या करंट पास हो पाएगा? बिल्कुल नहीं, करंट पास ही नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पे भी जो पहले आ रहा था एक इलेक्ट्रिक इम्पल्स के थ्रू एक सिग्नल आ रहा था, तो यहाँ पे ये ब्लैंक हो गया, तब अब ये आगे सिग्नल तो जा नहीं पाएगा। तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक सिग्नल होता है, जो एक इलेक्ट्रिक इम्पल्स के थ्रू एक जो सिग्नल आ रहा होता है, वो केमिकल मैसेज में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे केमिकल मैसेज में कन्वर्ट हो जाता है और इसके बाद फिर आगे का ट्रांसमिशन होता है नेक्स्ट न्यूरॉन में, यानी कि मोटर न्यूरॉन में। इस रिले न्यूरॉन में आता है, देन फिर इस मोटर न्यूरॉन में आता है। तो बस यही है हम लोग का जो भी इसमें आप लोग का स्ट्रक्चर ऑफ न्यूरॉन मैंने आप लोगों को बताया है। तो इसके स्ट्रक्चर और न्यूरॉन ऑफ न्यूरॉन में बस इतना ही कुछ है। नेक्स्ट आगे हम पढ़ने जा रहे हैं हमारे Human Brain के बारे में, तो चलो आगे पढ़ते हैं। सो Human Brain ये किस तरह से वर्क करता है, पहले हम यहाँ पे एक छोटे से फ्लो चार्ट के द्वारा समझ लेते हैं, देन आगे फिर हम इसके पूरे फंक्शंस को भी एक एक करके समझेंगे।
तो हम रिसेप्टर्स के बारे में ऊपर में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि हमारे बॉडी में जितने भी सेंस ऑर्गन्स हैं उनमें रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं जो कि डिटेक्ट करते हैं स्टिम्युलस का। अब जैसे ही उनको कोई सिग्नल मिलता है तो वो नर्व्स के थ्रू यानी कि न्यूरॉन्स के थ्रू सिग्नल को स्पाइनल कॉर्ड तक पहुंचा देते हैं। अब स्पाइनल कॉर्ड उस सिग्नल को ब्रेन तक पहुंचा देगा, देन ब्रेन डिसाइड करेगा कि वो जो सिग्नल है वो किस बॉडी पार्ट से आ रही है और उस बॉडी पार्ट्स में वाली सिग्नल फिर पहुंचा देगी। तो इस तरह से कुछ Human Brain जो है वो वर्क करता है। अभी हम पूरे ब्रेन के टाइप्स और इसके पूरे पार्ट्स को भी एक एक करके समझने जा रहे हैं। अगर हम Human Brain के फंक्शंस का बात करें तो ह्यूमन का जो ब्रेन होता है वो दो भाग में डिवाइडेड रहता है। एक हो गया राइट ब्रेन, दूसरा हो गया लेफ्ट ब्रेन। इस वीडियो को ना आप उल्टा देख रहे हो, ठीक है, तो आप अपने राइट को लेफ्ट, लेफ्ट को राइट देखना समझना, ओके। एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे दिया गया है कि जो हमारी राइट ब्रेन होती है यह हमारे बॉडी के लेफ्ट पार्ट को Control करती है, वहीं जो हमारी लेफ्ट ब्रेन होती है हमारे बॉडी के राइट पार्ट को Control करती है। अब राइट ब्रेन का क्या फंक्शन है, तो ये फंक्शन करता है आइडिया लाने का, एनालिसिस करने का, मैथ्स के कैलकुलेशन का, फैक्ट्स का, लॉजिक का। अगर हम लेफ्ट ब्रेन का बात करें तो इनका फंक्शंस है इमेजिनेशंस का, क्रिएटिविटी का, फीलिंग्स का और आर्ट्स का। तो ये कुछ फंक्शंस थे Human Brain के। अब आ जाते हैं Human Brain के तीन पार्ट्स में। Human Brain के तीन मेन पार्ट्स होते हैं, that is very very important. Examinations में यहाँ से क्वेश्चन आपके आते ही हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये आप लोग के लिए, ओके। तो यहाँ पे Human Brain के तीन मेन पार्ट्स होते हैं, that is fore brain, mid brain and hind brain. Fore brain को वॉलेंट्री बोलते हैं एंड मिड ब्रेन और हिंड ब्रेन को इनवॉलेंट्री बोला जाता है। वॉलेंट्री किसको कहते हैं? That is controlled by our thinking, जो हमारी थिंकिंग से Control कर सकें, हम अपनी सोच समझ से नियंत्रण कर सकते हैं। दैट इज़ वॉकिंग, अगर हम चलते हैं उसमें हम अपनी सोच समझ से के उसको हम Control कर सकते हैं। अगर हम लिख रहे हैं तो वो भी हम सोच समझ के Control करते हैं, चाहे बात कर रहे होते हैं, लिख रहे होते हैं, ठीक है, चाहे आप पढ़ रहे होते हो, तो ये सब सारे वॉलेंट्री एक्शन होते हैं जो कि हम अपनी सोच समझ से नियंत्रण करते हैं, यानी Control बाय आवर थिंकिंग। जैसे आप इस वीडियो को भी देख रहे होगे तो आप अपनी सोच समझ कर ही करके ही देख रहे होगे, तो दैट इज़ फोर ब्रेन, यानी कि दैट इज़ वॉलेंट्री, ठीक है, दैट इज़ वॉलेंट्री, सोच समझ कर फैसला लेना यानी नियंत्रण करना। देन एक होता है इनवॉलेंट्री, जो कि मिड ब्रेन और हाइंड ब्रेन होता है, ये इनवॉलेंट्री होता है, ये हम अपनी सोच समझ से Control नहीं कर सकते हैं। जैसे हार्ट बीट, डाइजेशन का होना, ब्लड प्रेशर, वॉमिटिंग, ये हम नहीं सोच सकते हैं, ठीक है, ये ऑटोमेटिकली होते हैं, इनवॉलेंट्री होते हैं। चलो यहाँ पे ना पहले जो फोर ब्रेन है इसको समझेंगे, देन आगे हम मिड ब्रेन और हिंड ब्रेन को भी एक एक करके समझेंगे। पहले फोर ब्रेन को हम समझते हैं। देखो यहाँ पे ये फोर ब्रेन का ये पार्ट हो गया, फोर ब्रेन ये वाला हो गया, आगे वाला पार्ट, ठीक है। और इसके ऊपर जो आप लोग को ये वाला दिखाई दे रहा है पूरा यहाँ से यहाँ तक, ये पूरा का पूरा सीरिब्रम है, ठीक है।
फोर ब्रेन क्या होता है? तो it is the complex and specialised part of the brain. ये एक कॉम्प्लेक्स और स्पेशल पार्ट होता है ब्रेन का, बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है जो फोर ब्रेन होता है वो बहुत ही एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, स्पेशल पार्ट होता है ब्रेन का। इसमें क्या होता रहता है तो सीरिब्रम रहता है जो कि एक मेजर पार्ट्स होता है ब्रेन का। अगर हम इसके फंक्शंस का बात करें कि फोर ब्रेन और सीरिब्रम का क्या फंक्शन है, तो अगर आपके एग्जामिनेशंस में फोर ब्रेन आए या फिर सीरिब्रम आए तो आपके जो फंक्शंस लिखने हैं दोनों में से दोनों का किसी का भी आएगा तो आंसर्स आपको सेम ही लिखना है, ठीक है, चाहे फोर ब्रेन का आए या फिर सीरिब्रम का। और ये एग्जामिनेशंस में एकदम सोचो कि आना ही आना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये एग्जामिनेशंस पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो इसके फंक्शंस को एक एक करके याद रखते जाएँ, ठीक है। सीरिब्रम हम समझ चुके हैं, यहाँ से यहाँ तक का पूरा फोर ब्रेन आगे वाला ये पार्ट हो गया। तो इसके फंक्शंस हैं, it is the thinking part of the brain. ये फोर ब्रेन या फिर सीरिब्रम क्या है, थिंकिंग पार्ट है, हम जो भी सोचते हैं, ठीक है, तो ये एक थिंकिंग पार्ट हो गया ब्रेन का। सेकेंड है इट control वॉलंटरी एक्शंस। जो भी हमने ऊपर में वॉलंटरी एक्शन देखा, सोच समझ के जो भी हम डिसीजन ले रहे थे, control कर रहे थे, दैट इज़ वॉलंटरी एक्शन को ये control करता है। It is it store information, ये इंफॉर्मेशन को स्टोर करता है क्योंकि मेमोरी तो यहीं पे है, तो स्टोर इंफॉर्मेशन को स्टोर करेगा। It is centred associated with hunger. जब कभी हमें भूख लगती है तो उसका एहसास कैसे होता है, ठीक है, उसका एहसास कैसे होता है, तो सीरिब्रम ही सेंटर्ड होता है भूख लगने का। ओके, नेक्स्ट आगे है it receive sensory impulses from various parts and integrates it. यहाँ पे देखो थोड़ा सा मिटा मिटा चुका है तो इसको इंटीग्रेट्स है, इस तरह से है इंटीग्रेट्स, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये क्या करता है, सेंसरी इम्पल्सेस को रिसीव करता है। सेंसरी इम्पल्सेस ऊपर में हमने पढ़ा था ना, इलेक्ट्रिक इम्पल्स जो कि सेंसरी न्यूरॉन में इस तरह से फ्लो हो रहा था, ठीक है, एक करंट टाइप में, ठीक है, इलेक्ट्रिक इम्पल्स। तो वही है कि ये सेंसरी इम्पल्सेस को रिसीव करता है बॉडी के वेरियस वेरियस पार्ट्स से, ठीक है, और यहाँ पे आके इंटीग्रेट होता है। चलो आगे हम यहाँ पे फंक्शंस देखेंगे mid brain and then hind brain. Fore brain तो हमने देख लिया, अब आगे हम मिड ब्रेन और हिंड ब्रेन के फंक्शंस को देखते हैं। तो फोर ब्रेन तो हम आगे देख लिए थे, ये वाला था फोर ब्रेन। मिड ब्रेन बीच वाला जो पार्ट होगा इस ये वाला पार्ट, ठीक है, ये हो गया मिड ब्रेन, और ये वाली पार्ट जो है इसको बोलेंगे हिंड ब्रेन, ठीक है, इधर वाला जो आपको यहाँ पे सेरिबेलम दिखाई दे रहा है दैट इज़ हिंड ब्रेन. अब देखो कंफ्यूज मत होना, एक होता है सीरीबेलम और एक होता है सीरीब्रम, जो कि सीरीब्रम ये वाला था और सीरीबेलम ये वाला है, ठीक है, दोनों में कंफ्यूज मत हो जाना। तो मिड ब्रेन का अगर हम फंक्शंस का बात करें तो मिड ब्रेन में देखो यहाँ पे दो चीज़ें रहती हैं, एक तो हाइपोथैलेमस हो गया, यहाँ पे पिक्चर को हम थोड़ा सा ना जूम करते हैं ताकि समझ में आएगा, ठीक है। तो मिड ब्रेन में यहाँ पे दो चीज़ें रहती हैं, हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी ग्लैंड। इसके बारे में आगे हम Endocrine System में भी पढ़ेंगे, pituitary glands. Okay, so hypothalamus देखो यहाँ पे ये वाली जो पार्ट आपको दिखाई दे रही है that is hypothalamus and pituitary glands ये वाला है, ठीक है, ये मिड ब्रेन में रहता है, ठीक है, यहाँ पे हो गया, ये मिड ब्रेन में ये यहाँ पे रहता है। आ, ये, ये दोनों का अगर फंक्शंस का बात करें तो हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी ग्लैंड्स का, तो ये हार्मोन्स सिक्रेट करते हैं और केमिकल Coordination में ये वर्क करते हैं। केमिकल का Coordination कैसे होता है आगे हम पढ़ेंगे, ये आपको अच्छे से और समझ में आएगा, ठीक है। इन दोनों के बारे में आगे हम Endocrine System में पढ़ेंगे। जो पिट्यूटरी ग्लैंड्स यहाँ पे है ये मिड ब्रेन में है और ये हार्मोन सिक्रेट करता है। चलो आगे देखते हैं यहाँ पे हिंड ब्रेन का जो भी यहाँ पे कुछ पार्ट्स हैं और उनके फंक्शंस हैं। तो अगर हिंड ब्रेन के पार्ट्स का बात करें तो जैसे कि यहाँ पे मैंने बताया था कि सीरिबेलम है, तो ये क्या करता है तो कंट्रोल्स पोस्चर एंड बैलेंस, ये control करता है पोस्चर और बैलेंस को। पोस्चर और बैलेंस कहने का मतलब क्या हो गया, जैसे कि कोई एक ऐसा बंदा है जो साइकिल पहली बार चला रहा होगा, कोई बच्चा ही समझ लो कि पहली बार साइकिल चला रहा है, अब उसको साइकिल चलाने नहीं आ रहा है, तो उस टाइम जो control करेगा वो कौन करेगा, सीरिबेलम, ठीक है। अब देखो ये ना इनवॉलेंट्री है, ठीक है, ये इनवॉलेंट्री है, लेकिन ये आप सोचोगे एक साइकिल चलाना तो सर वो तो आप अभी अभी बताए कुछ सोच समझ के कर रहे हैं, वॉलेंट्री है, लेकिन अभी तक हमने सीखना, सीखा नहीं है साइकिल चलाना। जब आप सीख लोगे साइकिल चलाना पूरी तरह से तो फिर ये आपको control नहीं करेगा, सीरिबेलम control नहीं करेगा, देन वो वॉलेंट्री में चला जाएगा। लेकिन जब आप सीख रहे हो तो control आपको ये सीरिबेलम ही कर रहा है, ठीक है। चाहे पिकिंग पेन, पेन का पकड़ना, अभी आप पकड़ लिए तो यहाँ पे ये आप बोलोगे कि ये वॉलंटरी है, लेकिन जो छोटा बच्चा है जो पहली बार लिख रहा है तो उसको control कौन करेगा, पेन को पकड़ने या पेंसिल को पकड़ने में ये सीरिबेलम करेगा, ठीक है, वो सोच समझ के वो नहीं कर पाएगा। नेक्स्ट आगे दिया गया है लर्न स्विमिंग, चाहे स्विमिंग पहली बार अगर हम सीख रहे हैं, अगर हमें स्विमिंग आ रहा है दैट इज़ वॉलेंट्री, लेकिन अगर हम सीख रहे हैं दैट इज़ इनवॉलेंट्री, यानी कि ये control करेगा सीरिबेलम, ठीक है। चलो अभी तक हमको लग रहा है समझ में सारी चीज़ें आ चुकी होगी। देन अगला जो यहाँ पे पार्ट है हाइंड ब्रेन का वो है मेड्यूला। तो देख लो यहाँ पे मेड्यूला ये वाला हो गया। तो ये क्या करता है तो control इनवॉलेंट्री एक्शंस, इनवॉलेंट्री हमने ऑलरेडी पढ़ चुका है, जैसे blood pressure, salivation, vomiting, heart beat, इन सबको control कौन करता है, मेड्यूला ही करता है। और आगे एक और दिया गया है पॉन्स। पॉन्स क्या होता है तो देखो यहाँ पे दिखाया गया होगा बट इसके अंदर में पॉन्स होता है। यहाँ पे फिगर में फिर से मैं यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पे देखो ये जो पॉन्स है यहाँ पे है, ठीक है। तो पॉन्स क्या करता है तो इनवॉलेंट्री एक्शन जैसे कि रिस्पायरेशन को रेगुलेट करता है, मतलब रिस्पायरेशन को वो अच्छे से चलाता है पॉन्स, ठीक है। तो ये भी एक तरह का इनवॉलेंट्री एक्शन था जो कि ऊपर मैंने आप लोग को ऑलरेडी बता दिया है कि वॉलेंट्री इनवॉलेंट्री क्या होता है। अब सवाल यह जाता है कि ब्रेन इतना कुछ वर्क कर रहा है तो इसको हम प्रोटेक्ट कैसे करें, protection of brain and spinal cord. Spinal cord और ब्रेन को हम कैसे प्रोटेक्शन करते हैं, कैसे ये प्रोटेक्ट रहता है, तो इसमें दिया गया पॉइंट्स को इसको पढ़ते हैं और समझते हैं।
Brain is protected by bones of skull. जैसे आपको पता है कि आपके हेड के ऊपर में एक स्कूल होगा, that is bones, and by a covering of thin layers called meninges. देखो एक तो स्कूल रहता ही है, लेकिन उस स्कूल के नीचे तीन थीन लेयर्स भी होते हैं जिसको हम मेनिंजेस कहते हैं। अब इसका यहाँ पे हम फिगर में देखें तो ये देखो जो तीन लेयर है वो ये तीनों लेयर है, ठीक है। कौन कौन सा? डूरा मैटर, आर्चिनॉइड मैटर और पिया मैटर, ये तीन लेयर हैं, ठीक है। इन सब के अलावा भी एक चीज़ और रहता है आपके, मैं यहाँ पे बताऊंगा आपको। दीज थ्री लेयर्स कौन कौन से लेयर्स हैं? डूरा मैटर, आर्चनॉइड मैटर और पिया मैटर, ठीक है। ये तीन मेनिंजेस होते हैं जो कि स्कूल के यानी बोन्स के नीचे रहते हैं, ठीक है। देन आगे दिया गया है कि the brain is also cushioned, यानी कि covered by soft padding. Cushioned का मतलब होता है कि कोई सॉफ्ट चीज़, कोई गद्दा से उसको कवर्ड करके रखना, ठीक है। तो the brain is also cushioned and protected by cerebrospinal fluid. अब यहाँ पे ये जो हमने तीन मेनिंजेस देखे, डूरा मैटर, अर्चनॉइड मैटर और पिया मैटर, तो उसमें भी, उसके नीचे भी एक फ्लूइड रहता है जिसका नाम यहाँ पे दिया गया है सीरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड। अब यहाँ पे सीरिब्रोस्पाइनल, स्पाइनल का भी नाम आ गया, दैट इज़ कि यहाँ से स्पाइनल को भी वो प्रोटेक्ट करता होगा, इसको हम सी एस एफ भी कहते हैं, ठीक है। तो ये एक तरह का लिक्विड होता है। फिगर में यहाँ पे आप देख ही सक रहे हो कि यहाँ पे क्या है, ये जो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है पिया मैटर, तो पिया मैटर के अंदर ही ये सीरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड रहता है, ठीक है, दैट इज़ सी एस एफ. चलो आगे यहाँ पे देखते हैं। तो ये वही चीज़ यहाँ पे हमने लिख दिया है कि cerebrospinal fluid that is C S F is protected by both brain and spinal cord, दोनों को ये प्रोटेक्ट करता है। नेक्स्ट आगे दिया गया है कि C S F is a shock absorber. जब कभी हेड को झटका लगता है तो यही जो सीरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड होता है तो ये उस झटके से बचाता है, प्रोटेक्ट करता है, ठीक है, ये झटके को एब्जॉर्ब करता है। अगर हम स्पाइनल कॉर्ड का बात करें तो लिखा गया है कि spinal cord is enclosed in a vertebral column. Spinal cord को कैसे प्रोटेक्ट किया जाता है, तो इसके ऊपर में एक वर्टिब्रल कॉलम रहता है जिसके अंदर में एक सॉफ्ट ट्यूब टाइप में आपको एक स्पाइनल कॉर्ड दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। इसको अगर आप जूम करके देखो तो ये एक वर्टिब्रल कॉलम हो गया और ये वाला स्पाइनल कॉर्ड हो गया, ठीक है। स्पाइनल कॉर्ड का सर क्या फंक्शन है, तो इसको भी देख लो। Spinal cord connect large parts of the peripheral nervous system to the brain. जो भी पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, जो कि हम ऑलरेडी यहाँ पे देखो फिगर में यहाँ पे बताता हूँ मैं, ये जो ब्लू कलर वाला आपको जो नर्व दिखाई दे रहे हैं यही है ना पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, ठीक है। तो ये जो स्पाइनल कॉर्ड होता है ये पेरिफेरल नर्वस सिस्टम से कनेक्टेड होता है, नर्व से कनेक्ट रहता है और हमारे ब्रेन से भी ये कनेक्ट रहता है, ध्यान रखना, ठीक है। हर चीज़ से जो स्पाइनल कॉर्ड रहेगा ये कनेक्ट रहेगा।
देन, uh, दूसरा जो फंक्शन है वो रिफ्लेक्स एक्शन का है, जो कि हमने ऊपर में आपको ऑलरेडी बता दिया रिफ्लेक्स एक्शन क्या होता है, ठीक है। स्पाइनल कॉर्ड ही, अ, Control करता है रिफ्लेक्स एक्शन को, ब्रेन तक वो सिग्नल नहीं पहुंचाता है। तो बस यही है प्रोटेक्शन ब्रेन का हम कैसे कर सकते हैं। तो जो भी हमारी, अ, नर्वस सिस्टम थी वो कंप्लीट हो चुकी है। देन आगे हम लोग यहाँ पे Endocrine System के बारे में पढ़ेंगे। तो ह्यूमन के बारे में ही हम यहाँ पे पढ़ने जा रहे हैं। पहले Human Hormones को पूरा ख़त्म ही कर लेंगे, फिर प्लांट में जाएंगे। So first question is what is hormones. Hormones क्या होते हैं? तो these are the chemical messenger secreted in very small amounts by specialised tissues called ductless glands. अब हॉर्मोन्स होते क्या हैं? तो दिया गया है कि ये एक तरह के केमिकल मैसेंजर होते हैं। जैसे कि हमने नर्वस सिस्टम में पढ़ा था कि नर्वस सिस्टम में जो भी मैसेज जा रहे थे न्यूरॉन के थ्रू, वो एक इलेक्ट्रिक इम्पल्स के थ्रू जा रहे थे, लेकिन यहाँ पे जो भी, अ, मैसेज जाएंगे वो केमिकल के फॉर्म में जाएंगे, ठीक है, केमिकल से जाएंगे, जो कि सीक्रेट होता है एक स्पेशलाइज्ड टिश्यूज़ में, जिसको हम ग्लैंड्स कहते हैं, दैट इज़ डक्टलेस ग्लैंड। उसमें कोई भी डक्ट नहीं होगा। डक्ट कहने का मतलब इस तरह से उनके लिए कोई स्पेशल पाइप नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम, अ, Endocrine ग्लैंड्स और एक्सोक्राइन ग्लैंड्स के डिफरेंसेस से, ताकि आपको Chapter ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो सके। और Endocrine System में स्पेशली हम क्या पढ़ेंगे, ग्लैंड्स के बारे में ही पढ़ेंगे कि कौन-कौन से ग्लैंड्स हमारे बॉडी में हैं। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं। दिया गया है कि endocrine glands do not have ducts. Endocrine glands के कोई भी डक्ट्स नहीं होते हैं, जबकि एक्सोक्राइन ग्लैंड्स के डक्ट्स होते हैं, ठीक है। डक्ट कहने का मतलब जैसे कि ऊपर में ही आप लोगों को बताया कि एक तरह का पाइप होता है जहाँ से इनके पास कोई भी स्पेशल इस तरह के ट्यूब नहीं है, ठीक है, कोई भी ट्यूब नहीं है कि वहाँ से हॉर्मोन्स को हम सीक्रेट करेंगे, ठीक है, वहाँ से सॉरी हॉर्मोन्स जो होगा वो, अ, फ्लो होगा। जो भी यहाँ पे, अ, फ्लो होंगे वो ब्लड के थ्रू होंगे, ठीक है। जबकि एक्सोक्राइन में क्या होता है कि इनके पास एक स्पेशल डक्ट्स होता है। हमने bile salt, bile juice, pancreas याद करो पढ़ाए थे आपको उस टाइम बताए थे, ठीक है। एक्सोक्राइन ग्लैंड्स वही था, वहाँ पे जो ग्लैंड्स था वो एक्सोक्राइन था, उनका एक स्पेशल डक्ट्स था, ठीक है, जिनसे फ्लो हो रहे थे वो, अ, जो भी ग्लैंड से सीक्रेट हो रहे थे वो, ठीक है। एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि जो पेनक्रियाज के बारे में जैसे अभी मैंने नाम लिया, तो पेनक्रियाज क्या है, ये Endocrine ग्लैंड्स भी है और एक्सोक्राइन ग्लैंड्स भी है, ठीक है, तो इस बात को याद रखना। नेक्स्ट आगे दिया गया है कि दे सीक्रेट हॉर्मोन्स। ऑब्वियसली जो Endocrine ग्लैंड्स होंगे ये, अ, सीक्रेट करेंगे हॉर्मोन्स, लेकिन जो एक्सोक्राइन ग्लैंड्स होते हैं ये क्या सीक्रेट करते हैं, तो ये सीक्रेट करते हैं इंजाइम्स, स्वीट्स और म्यूकस। नेक्स्ट आगे दिया गया है कि secretory products released directly into the blood stream. जैसे कि ऊपर में मैंने बताया आप लोग को कि इनके पास कोई भी स्पेशल डक्ट नहीं है, तो ये जो भी, अ, रिलीज करेंगे तो वो ब्लड के थ्रू ही करेंगे, ठीक है, क्योंकि इनके पास कोई डक्ट, स्पेशल डक्ट है नहीं। जबकि अगर हम एक्सोक्राइन ग्लैंड्स का बात करें तो इसमें दिया गया है कि secretory products are released to an internal organ. जो भी सिक्रेटरी प्रोडक्ट्स होंगे तो वो रिलीज्ड होंगे इंटरनल ऑर्गन्स में या फिर एक्सटर्नल ऑर्गन्स के सरफेस में, अ, थ्रू अ डक्ट, डक्ट के थ्रू, ठीक है।
इसके एग्जाम्पल यहाँ पे देखो, एक ही एग्जाम्पल हालांकि यहाँ पे दिया है हमें, तो हम यहाँ पे पूरा ग्लैंड्स के बारे में ही पढ़ना है, Endocrine ग्लैंड्स के बारे में ही आगे हम पूरा पढ़ेंगे। फिलहाल यहाँ पे एक एग्जाम्पल आप देख रहे हो, जैसे Endocrine ग्लैंड्स हो गया, थायराइड ग्लैंड्स, और एक्सोक्राइन ग्लैंड्स का अगर हम बात करें तो सैलिवरी ग्लैंड्स एक होता है जो कि हमारे माउथ में होता है, सैलिवा प्रोड्यूस करता है। डाइजेशन वाले Chapter में हमने ऑलरेडी ये पढ़ रखा है, ठीक है। तो चलो आगे हम यही पूरे Endocrine ग्लैंड्स हमारे बॉडी में कहाँ कहाँ हैं, क्या क्या वर्क करते हैं, उनमें कौन से हार्मोन्स होते हैं, तो उन सब चीज़ों को अच्छे से यहाँ पे हम एक एक करके देखते हैं। So endocrine glands in human body. तो सबसे पहले अगर हम पिट्यूटरी ग्लैंड का बात करें, जो कि ऊपर में मैंने आप लोगों को बताया था, हमारे हेड में था, हमारे ब्रेन में था, ठीक है। यहाँ पे देख लो पिट्यूटरी ग्लैंड कहाँ पे है, मिड ब्रेन में, यहाँ पे देखो लोकेशन यहाँ पे दे दिया गया है। तो ये क्या सीक्रेट करते हैं, क्या रिलीज़ करते हैं, तो ऑब्वियसली हार्मोन्स रिलीज़ करेंगे। कौन सा हार्मोन? तो ये ग्रोथ हार्मोन रिलीज़ करते हैं, जो कि रेगुलेट करता है, यानी कि Control करता है ग्रोथ और डेवलपमेंट को। एंड सेकेंड में दिया गया है control the functioning of endocrine glands. अब देखो यहाँ पे दे दिया गया है कि बाकी यहाँ पे और जितने भी ग्लैंड्स अभी हम आगे पढ़ेंगे तो उनके फंक्शंस को भी ये पिट्यूटरी ग्लैंड्स Control करता है। ओके, चलो एक ये हो गया। देन सेकेंड ग्लैंड का अगर हम बात करें तो दिया गया है थायराइड, जो कि प्रेजेंट रहता है हमारे गले के पास, हमारे थ्रॉट में। ये सीक्रेट करते हैं हार्मोन्स, थायरोक्साइन हार्मोन्स। अगर इनके फंक्शंस का बात करें तो दिया गया है control of metabolism of carbohydrates, fats and proteins. ये जो भी हमारे मेटाबॉलिज्म जैसे कार्बोहाइड्रेट, फैट्स और प्रोटीन्स हैं, तो इनको ये Control करता है, इनके मेटाबॉलिज्म को Control करता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि ये भी एग्जामिनेशंस में आता है, वाई इज़ आयोडीन और iodised salt is necessary for our body. हमारी बॉडी के लिए आयोडाइज्ड साल्ट नेसेसरी, ज़रूरी क्यों होता है? तो दिया गया आंसर में कि iodine mineral is necessary for our body to work properly thyroxine hormone. जो भी यहाँ पे हमने थायरोक्साइन हार्मोन्स का बात किया तो ये अच्छे से वर्क कर सके, प्रॉपरली वर्क कर सके, तो ये तो एक इसके लिए जो आयोडाइन मिनरल्स होते हैं वो ज़रूरी होते हैं हमारे बॉडी के लिए, ताकि ये जो थायरोक्साइन ऑर्गन हार्मोन्स हैं वो अच्छे से वर्क कर सके। So it is an essential for our diet, इस वजह से ये हमारे डाइट के लिए बहुत ही ज़्यादा इसेंशियल होता है। It control carbohydrate, proteins and fat metabolism for best balance of growth. और साथ ही ये जो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स और फैट के मेटाबॉलिज्म होते हैं उनको, उनके ग्रोथ उनको भी बैलेंस करते हैं, ताकि हमारी बॉडी में के जो भी ग्रोथ है वो अच्छे से हो सके और उनमें बैलेंसिंग रह सके, ठीक है। तो दैट इज़ आयोडीन और iodised salt is necessary for our body, ताकि जो थायरोक्साइन हार्मोन्स है वो सही से प्रॉपरली वर्क कर सके। अगर आयोडीन या फिर आयोडाइज्ड साल्ट का कमी हो जाए तो इससे एक डिजीज़ भी होता है, दैट इज़ गोइटर, ठीक है। चलो नेक्स्ट ग्लैंड की ओर बढ़ते हैं, जो कि है पाराथायरॉयड। ये भी हमारे गले के पास ही रहता है, ठीक है, पाराथायरॉयड।
अब इसमें जो हार्मोन सीक्रेट करता है वो पाराथ हार्मोन होता है। लोकेशन बता ही दिया मैंने, थ्रोट। इनके फंक्शंस का बात करें तो ये कैल्शियम को हमारे बॉडी में बैलेंस करते हैं, ठीक है, यानी Control करते हैं कैल्शियम को। नेक्स्ट आगे दिया गया है एड्रीनल ग्लैंड, जो कि हमारे किडनी के ठीक ऊपर में होता है, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो एड्रीनल ग्लैंड। तो ये हार्मोन्स सीक्रेट करते हैं एड्रीनलाइन। अब इनका क्या फंक्शन होता है तो ये एग्जामिनेशन में आता भी है, इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना कि controls increasing of blood pressure. हमारी जो ब्लड प्रेशर होती है ये इंक्रीज़ हो जाए, ठीक है, तो उसको वो Control करेगी। अच्छा, ये जो ब्लड प्रेशर है ये इंक्रीज़ कैसे हो सकती है? जैसे अगर हम बहुत ज़्यादा एंग्री हो जाएं, बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाएं, तो उस टाइम हमारी ब्लड प्रेशर इंक्रीज़ होती है। तो वो नॉर्मल कैसे होगा? नॉर्मल कैसे होगा वो? तो नॉर्मल होता है, नॉर्मल करता है ये एड्रीनलाइन हार्मोन ही Control करता है, ठीक है, उसको नॉर्मल करता है। चाहे हार्ट बीट को भी ये Control करता है। अगर बहुत तेज़ी से आ, हम तो अगर हम दौड़ते हैं, ठीक है, अगर हम तेज़ी से दौड़ने लगें तो इसके बाद जो हमारी हार्ट बीट होती है बहुत तेज़ी तेज़ी से चलने लगती है, ठीक है, तो उसको Control करेगा वही एड्रीनालाइन, ठीक है। तो बस यही फंक्शंस है, ये इमरजेंसी के दौरान ही ये वर्क करते हैं। चलिए नेक्स्ट ग्लैंड की ओर बढ़ते हैं जो कि है पेनक्रियाज। ये सीक्रेट करते हैं इंसुलिन को, ये भी इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, जो कि स्टोमैक के बिलो रहते हैं पेनक्रियाज। यहाँ पे आप देख ही सकते हो, मैंने पहले भी आप लोग को बताया था कि जो पेनक्रियाज है वो इंडोक्राइन भी है और एक्सोक्राइन भी है। अगर हम इनके फंक्शंस का बात करें तो ये जो इंसुलिन हार्मोन्स होते हैं ये हमारे बॉडी में जो भी शुगर गया हुआ है ग्लूकोज के फॉर्म में, तो वो अगर बढ़ जाए तो उनको वो रिड्यूस करते हैं। तो ये देखा जाता है डायबिटीज़ में, ठीक है, डायबिटीज़ जो कि आगे हम यहाँ पे देखने जा रहे हैं। डायबिटीज़ में यहाँ पे दिया गया है काउज, काउज यानी कि कारण, कैसे डायबिटीज़ होता है। तो it is deficiency of insulin, deficiency मतलब कमी, अगर इंसुलिन का कमी हो जाए, मतलब इंसुलिन हार्मोन्स का अगर कमी हो जाए, सीक्रेटेड बाय पेनक्रियाज, जो कि सीक्रेट करता है pancreas, that is responsible to control lower control या फिर इसी को हम लोअर भी बोलते हैं, द ब्लड शुगर लेवल्स। यानी कि वही चीज़ यहाँ पे दिया गया है कि अगर इंसुलिन हार्मोन्स की कमी हो जाए तो इसके वजह से डायबिटीज़ हो जाता है। ऊपर में हमने साल्ट के बारे में पढ़ा था कि अगर साल्ट का कमी हो जाए तो इससे हमें गोइटर हो जाता है। अगर इसके ट्रीटमेंट का बात करें तो दिया गया कि patients have to internally administer injections of insulin hormone. जो पेशेंट होते हैं उनको इंसुलिन हार्मोन के इंजेक्शन दिए जाते हैं, ठीक है, which helps in regulating blood sugar level, जो कि शुगर लेवल के ब्लड को रेगुलेट करता है, यानी कि रिड्यूस करता है। इंसुलिन हार्मोन्स का इंजेक्शन देने से आ, क्या होता है कि इंसुलिन हार्मोन्स गया, इंसुलिन हार्मोन्स जाने के बाद क्या करेगा अब वो शुगर को रिड्यूस करेगा, कम करेगा, ठीक है। यहाँ पे देखो एक और इंपॉर्टेंट चीज़ दिया गया है कि glycogen increases the sugar level when sugar level reduces. जब शुगर लेवल कम होने लगेगा तो जो ग्लाइकोजन होता है वो इंक्रीज करता है शुगर लेवल को, ठीक है।
चलो नेक्स्ट ग्लैंड्स की ओर पढ़ते हैं जो कि है टेस्ट्स। टेस्ट ये रहता है मेल्स में और ओवेरीज ग्लैंड रहता है फीमेल में, ठीक है। तो टेस्ट जो रिलीज़ करता है वो होता है टेस्टोस्टेरोन और ओवरीज ओस्ट्रोजन या फिर प्रोजेस्टेरोन। तो इसको हम एक एक करके समझते हैं। जैसे अगर हम मेल्स का बात करें तो वही टेस्ट ग्लैंड जो कि रिलीज़ करते हैं टेस्टोस्टेरोन, और ये एक लोकेशन देखो यहाँ पे लोअर एब्डोमेन के बात किया गया है, ठीक है, यहाँ पे ये टेस्ट है। अब इनके अगर हम फंक्शंस का बात करें तो दिया गया है controls growth and development of male reproductive system, ये ग्रोथ और डेवलपमेंट को Control करता है ऑब्वियसली मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में। एंड ओवरीज का बात करें जो कि हार्मोन सिक्रेट करते हैं ओस्ट्रोजन या फिर प्रोजेस्टेरॉन, तो ये वहीं पे लोअर एब्डोमेन में ये भी लोकेट होते हैं जहाँ पे ये देख सकते हो आप। और इनका भी वही फंक्शन होता है कि ये भी ग्रोथ और डेवलपमेंट को फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट्स में ये Control करते हैं, ठीक है। तो ये सब सारे यहाँ पे कुछ ग्लैंड्स थे। यहाँ तक आई होप कि आपको सारी चीज़ समझ में आ गई होंगी। आगे यहाँ पे हम एक चीज़ देखने जा रहे हैं, बहुत छोटा सा टॉपिक है, फीडबैक मैकेनिज्म। ये क्या होता है देखो, दिया गया है कि the timing and amount of hormone released are regulated by feedback mechanism. यानी फीडबैक मैकेनिज्म ये डिसाइड करने वाला रहता है कि जैसे कभी ऐसा हो कि कोई हार्मोन का कमी होने लगे या फिर हार्मोन्स अगर ज़्यादा हो, ठीक है, मतलब टाइमिंग और उसका अमाउंट उसकी वो रेगुलेट करने का जो काम है वो फीडबैक मैकेनिज्म का है। एक एग्जांपल के थ्रू इसको अच्छे से समझते हैं। दिया गया कि if the sugar levels in blood rise, अगर ब्लड में शुगर लेवल्स बढ़ने लगे, ठीक है, तो they are detected by the cells of the pancreas. तो जो पेनक्रियाज के जो सेल्स होते हैं तो उसका वो पता लगा लेते हैं कि शुगर लेवल क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। Which respond by producing more insulin. तो अब वो क्या करेंगे कि अब वो ज़्यादा मात्रा में इंसुलिन प्रोड्यूस करेंगे, रिलीज करेंगे, ठीक है। As the blood sugar level falls, अब जैसे ही फिर शुगर लेवल कम हो जाएगा, इंसुलिन सिक्रेशन इज रिड्यूस्ड, अब जो फिर इंसुलिन की जो सिक्रेशंस है वो कम हो जाएगी। तो ये जो मैकेनिज्म है ये फीडबैक मैकेनिज्म हो गया कि कब कितना अमाउंट में हार्मोन को रिलीज़ करना है, ओके। इसको यहाँ पे एक फ्लो चार्ट के द्वारा भी फीडबैक मैकेनिज्म को समझाया गया है कि sugar level in the blood rises, then detect the cells of pancreas, then producing more insulin, then blood level of sugar falls. अब ब्लड में शुगर लेवल्स कम होने लगे, तब क्या होगा, अब जो पेनक्रियाज है वो इंसुलिन सिक्रेट करना कम कर देगा, ठीक है, स्टॉप सिक्रेटिंग मोर इंसुलिन, जितना ज़्यादा वो इंसुलिन सिक्रेट कर रहा था तो वो अब बंद कर देगा। दैट इज़ यहाँ पे हमने जो Endocrine System है वो पूरा कंप्लीट कर लिया है, यानी कि ह्यूमन का हार्मोन हमने कंप्लीट कर लिया है। ह्यूमन के बारे में हमने टोटली पढ़ लिया है। अब जो भी हम पढ़ेंगे वो सिर्फ प्लांट के बारे में पढ़ेंगे। तो Plant Hormones को चले शुरू करते हैं।
Plant hormones are also known as phyto hormones. Phyto का मतलब ही होता है प्लांट, तो इस वजह से प्लांट को पाइथो हार्मोन्स भी कहा जाता है। Plants do not have a nervous system, बिल्कुल इनमें कोई नर्वस सिस्टम होता नहीं है। एंड सेंस ऑर्गन्स, इनमें कोई सेंस ऑर्गन नहीं होगा, जैसे आईज, नोज, ईयर्स, ये सब तो सेंस ऑर्गन्स होगा नहीं। But they can still sense things, लेकिन इसके बावजूद भी ये चीज़ों को सेंस कर लेते हैं। आगे दिया गया है कि the functions of control and coordination in plant. Plant में जो Control and Coordination का जो फंक्शंस होगा वो केमिकल सबस्टांसेस के द्वारा होता है, that is called plant hormones. Plant में क्या होगा, जो भी Control and Coordination की जो परफॉर्मेंस होंगी वो केमिकल सबस्टांसेस के वजह से होंगी, इसी को हम Plant Hormones कहेंगे। आगे दिया गया है दीज केमिकल कंपाउंड्स, यहाँ पे जो हमने केमिकल कंपाउंड्स देखे तो वो हेल्प करता है प्लांट को ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए, मतलब उनकी ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए केमिकल कंपाउंड्स होती है वो हेल्प करती है। And some hormones are also responsible for stop growth. एक और इंपॉर्टेंट चीज़ दिया गया है कि जितने भी हार्मोन्स होते हैं वो सभी के सभी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट नहीं करते हैं, कुछ हार्मोन्स ऐसे भी हैं जो कि ग्रोथ को रोकते भी हैं। तो कौन से ऐसे हार्मोन्स हैं जो ग्रोथ को रोकेंगे और कौन से हार्मोन्स ऐसे हैं जो कि ग्रोथ एंड डेवलपमेंट करेंगे, तो चलिए एक एक करके हम इन चीज़ों को समझते हैं। सो, इस वजह से जो यहाँ पे Plant Hormones के जो टाइप्स हैं इनको दो भाग में बांटा गया है, क्योंकि एक होगा ग्रोथ प्रोमोटर्स और ये होंगे responsible for growth in plants. Plant को में जो भी ग्रोथ्स होंगे उनके लिए रिस्पॉन्सिबल होंगे ये सारे हार्मोन्स जो कि ग्रोथ प्रोमोटर्स में आएंगे, और ग्रोथ इनहिबिटर्स में वैसे हार्मोन्स आएंगे जो प्लांट के ग्रोथ को रोकते हैं, रिस्पॉन्सिबल होते हैं स्टॉप ग्रोथ इन प्लांट्स के लिए। ठीक है, चलो आगे हम यहाँ पे एक एक करके समझते हैं सभी चीज़ों को। सबसे पहले अगर हम यहाँ पे ग्रोथ प्रमोटर्स का बात करें तो ग्रोथ प्रमोटर्स में यहाँ पे देखो हमारे तीन हार्मोन्स आएंगे, एक आएगा ऑक्सिन्स, दूसरा आएगा साइटोकिनिन्स और थर्ड है गिबरेलिन्स। ठीक है, इन तीनों के क्या-क्या फंक्शंस हैं तो इनको हम एक एक करके समझ लेते हैं। तो, अ, ऑक्सिन में दिया गया है कि हेल्प इन ग्रोथ। अब देखो इसके लिए मैं पहले आपको एक चीज़ और जानकारी देता हूँ जो कि आपके हो सकता है एमसीक्यू में आ जाए कि ऑक्सिन जो होते हैं, ऑक्सिन हार्मोन्स के जो टिप होते हैं वो प्लांट के सबसे ऊपर में होते हैं। ठीक है, प्लांट के सबसे ऊपर में होते हैं। तो अगर पूछा जाए कि ऑक्सिन कहाँ पे सिंथेसाइज्ड होते हैं तो टिप में, ठीक है, टिप में यानी टॉप में। ओके, तो चलो अब एक एक करके हम यहाँ पे इसके फंक्शंस को देखते हैं, ऑक्सिन के क्या-क्या फंक्शंस हैं। ए में दिया गया है हेल्प इन ग्रोथ। ऑक्सिन क्या करते हैं, तो ऑब्वियसली ये ग्रोथ हार्मोन है तो ग्रोथ के लिए ये हेल्प करेगा। सेकेंड है हेल्प इन सेल इन इनलार्जमेंट, जो भी सेल की इनलार्जमेंट होती है तो उनको बड़ा करने में भी ऑक्सिन का रोल होता है। देन आगे एक टर्म दिया गया है फोटोट्रोपिज्म, जो कि आगे हम इसके बारे में पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पे थोड़ी सी चीज़ें हम देख लेते हैं।
Auxin control a plants response to light and gravity. जो ऑक्सिन होता है वो प्लांट को Control करता है लाइट और ग्रेविटी से, जो कि ये फोटोट्रोपिज्म है, आगे हम पढ़ेंगे, ठीक है। हालांकि ग्रेविटी वाला फोटोट्रोपिज्म में नहीं आएगा, बट यहाँ पे लिखा गया है तो इसको आप हटा देना, ठीक है। तो यहाँ पे फिलहाल इस चीज़ को समझ लो कि auxin control a plants respond, response to light, इसका मतलब क्या हो गया कि जो प्लांट होते हैं, कभी-कभी आप देखते होंगे कि जो प्लांट होते हैं जिधर भी उनको सन की लाइट मिलती है या फिर जिधर भी उनको लाइट मिलती है वो उधर ही मुड़ जाते हैं, ठीक है। जैसे इसमें लाइट ऊपर की ओर मुड़ रहा है, आ, जा रहा है तो ऊपर ये है, इसको लाइट इधर मिल रहा है तो अब इधर बेंड हो गए हैं। तो जिधर उनको लाइट मिलेगी तो ऑक्सिन Control करता है उसको, ठीक है। उनमें इनके टिप में, इनके सबसे ऊपर में ऑक्सिन है जिसकी वजह से वो Control होते हैं, वो उधर की ओर झुक जाते हैं, ठीक है। तो ये हो गया तीन फंक्शंस ऑक्सिन्स के। चलो आगे यहाँ पे देखें, देखते हैं कुछ चीज़ों को। देखो यहाँ पे वही चीज़ हमने लिख दिया जो अभी मैंने आप लोगों को बताई कि auxin hormone synthesised at shoot tip, इसको सूट बोला जाता है, ठीक है। रूट वाला हिस्सा रूट, देन इसके ऊपर स्टीम से आगे वाला जो हिस्सा होगा वो सूट होगा। सूट के टिप में यानी सबसे ऊपर में ऑक्सिन हार्मोन्स सिंथेसाइज्ड होते हैं। अगर हम साइटोकिनिन्स के फंक्शंस का बात करें तो एक तो ये प्रमोट्स करते हैं सेल डिवीजन को, यानी कि देखो यहाँ पे एक सेल से कितने सेल डिवीजन में बन रहे हैं, एक सेल डिवीजन से अलग-अलग इस तरह से सेल डिवीजन्स होते हैं, तो इनके, इनको ये बढ़ाते हैं साइटोकिनिन्स, इनका वो एक रोल हो गया, एक काम हो गया कि सेल डिवीजन को ये प्रमोट्स करते हैं। नेक्स्ट है कि फ्रूट के ये ग्रोथ को मतलब बनाए रखते हैं, ठीक है। जो भी फ्रूट होती है उसकी ग्रोथ है, जैसे मान के चलो एक फ्रूट है तो धीरे धीरे ये जो बढ़ रहा है तो ये साइटोकिनिन जो ये एक हार्मोन है प्लांट में, तो इसके वजह से ये धीरे धीरे बढ़ते जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आगे दिया गया है gibberellins. Gibberellins helps in the growth of stem. Stem के ग्रोथ के लिए ये हेल्प करता है। जैसे यहाँ पे एक डेट इज देख करके दिया गया है कि सूट एक्सटेंशन, यानी कि जो रूट के ऊपर वाला भाग होगा, ठीक है, ये जो स्टीम होगा इसको ग्रोथ करता है, इनकी ग्रोथ करता है गिबरेलिन्स। नेक्स्ट आगे है फ्लावरिंग एंड फ्रूट ग्रोथ। जो भी फ्लावर या फिर फ्रूट होंगे तो उनको भी ये ग्रो करता है। ऐसे तो हमने साइटोकिनिन में देखा कि ये भी फ्रूट को ग्रोथ कर रहा है, साथ ही गिबरेलिन्स भी फ्लावर को भी और फ्रूट को भी, दोनों को ये ग्रो करता है। एंड नेक्स्ट दिया गया है कि ब्रेक सीड डॉर्मेंसी, बहुत इंपॉर्टेंट है एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से, इसको भी अच्छे से याद कर लेना कि जो भी सीड डोमिनेंसी है उसको ब्रेक ये गिबरेलिन्सी करता है। अब ये सीड डोमिनेंसी क्या है तो इसको समझो। जैसे मान के चलो कि ये एक ऐसा सीड है जो एकदम सुस्त हो गया है, ये ग्रो नहीं कर पा रहा है, मतलब इससे जो प्लांट है वो निकल नहीं पा रहा है, तो इसको ब्रेक कौन करेगा, इसको ग्रो कौन करवाएगा, दैट इज़ गिबरेलिन्स। ये जो हार्मोन्स होता है अगर ये रुक जाता है इसकी ग्रोथ को तो ये उसको फिर ग्रो करवाता है, ठीक है। इसी का एक अपोज्ड हम देखेंगे आगे, तुरंत है इसके आगे, जो कि है यहाँ पे आप देख सकते हो एब्सिसिक एसिड। जैसे उसमें हमने देखा था कि वो सीड के डोमिने डोमिनेंसी को रिड्यूस करता है, तो इसको ये और बढ़ाता है, opposes the dormancy of seed, मतलब सीड को ये ग्रो नहीं होने देगा, इसको सुस्त बनाए रखेगा, ठीक है।
प्रोमोट्स द फॉलिंग लीव्स, साथ ही जो लीव्स वगैरह पेड़ों से गिरते हैं झड़ के, तो ये एब्सिसिक एसिड के वजह से ही होते हैं। और यहाँ पे ये दोनों जो हम पढ़ने जा रहे हैं, यहाँ पे हमने लिख दिया कि दे आर ग्रोथ इनहिबिटर्स, ठीक है, ये दोनों ग्रोथ इनहिबिटर्स हैं, यानी कि जो प्लांट के ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होते, प्लांट के ग्रोथ को रोक देते हैं, ठीक है। अगर हम इथाइ-, इथाइलिन का बात करें इनके फंक्शंस का, तो एक तो इनका फंक्शन है कि ये फ्रूट को राइप करते हैं यानी पकाते हैं, then promotes the falling leaves, जो कि ऊपर में यहाँ पे देखे एब्सिसिक एसिड में वही चीज़ है कि लीव्स को ये भी झड़ने में या फिर हम कह सकते हैं कि लीव्स को गिराने में ये, अ, इनका रोल होता है, ठीक है। चलो अब यहाँ पे एक एक करके यहाँ पे जो हमें पांच हार्मोन्स के बारे में पढ़ा है, तो इसको यहाँ पे देख लेते हैं कि सीड के जर्मिनेशन में कौन सा काम करेगा नहीं करेगा, या फिर ग्रोथ टू मैच्योरिटी में, फ्लावरिंग में, फ्रूट डेवलपमेंट में किनका रोल है, लीव्स यानी एब्सिशन यानी कि लीव्स को झड़ने में ये किसका रोल होता है, और सीड डोमिनेंसी वही है सुस्त बनाने में या फिर उस सुस्त को आगे, अ, बढ़ाने में कौन रोल प्ले करता है। तो गिबरेलिन, ऑक्सिन और साइटोकिनिन्स, ये आपके जो भी ऊपर में मैंने आप लोगों को टाइप्स बताए थे, ये ग्रोथ प्रोमोटर, ठीक है, ग्रोथ प्रोमोटर तो ये होते हैं, और ग्रोथ इनहिबिटर्स, ग्रोथ इनहिबिटर्स होते हैं ये दोनों, इथाइलिन और एब्सिसिक एसिड, ठीक है। तो ये तीनों जो ग्रोथ प्रोमोटर्स हैं पहले इसके बारे में देखते हैं। तो फर्स्ट में गिबरेलिन में दिया गया कि जर्मिनेशन, जर्मिनेशन वही जो सीड के डोमिनेंसी का हम बात किए थे, तो ये, अ, वर्क करेंगे जर्मिनेट करने में। अगर ये सुस्त पड़ गया है तो ये जर्मिनेट करने में हेल्प करेंगे, मतलब जो भी प्लांट्स है वहाँ से उगाने में ये हेल्प करते हैं ये वाले हार्मोन्स गिबरेलिन। नेक्स्ट है, अ, ग्रोथ टू मैच्योरिटी, तो इनमें होता है फ्लावरिंग को ग्रोथ करते हैं, फ्रूट डेवलपमेंट को ग्रोथ करते हैं। ये ग्रोथ हार्मोन्स है ना, तो ये तो होंगे नहीं, ये डिप्स को ना झाड़ेंगे ना ही सीड डोमिनेंसी के लिए रिस्पॉन्सिबल होंगे। ऑक्सिन का बात करें तो ये जर्मिनेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होता है, ग्रोथ टू मैच्योरिटी होता है, ग्रोथ हार्मोन है तो फ्लावरिंग के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होगा, ये फ्रूट को भी डेवलप्ड करता है। फिर वही लिप्स को गिराने में इनका कोई रोल नहीं है, ठीक है, सीड के डोमिनेशन के लिए भी नहीं है, डोमिनेंसी के लिए भी नहीं है। ओके, साइटोकिनिन्स का बात करें तो जर्मिनेशन में इनका भी कोई रोल नहीं, बाकी, अ, growth to maturity obviously growth hormone है तो ये तो होगा ही, फ्लावरिंग और फ्रूट डेवलपमेंट ये सब करेंगे, बाकी इनमें से ये दोनों फिर इसमें भी नहीं होगा। अच्छा, ये दोनों अब आ जाते हैं जो कि ग्रोथ इनहिबिटर्स हैं। तो इथाइलिन ये जर्मिनेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होते हैं, ऑब्वियसली ये इनहिबिटर्स हैं, ये ग्रोथ को रोकते हैं, तो ऑब्वियसली ये तो होगा नहीं, ठीक है। आगे दिया गया है इनमें ग्रोथ टू मैच्योरिटी भी नहीं होगा, मैच्योरिटी भी नहीं होगा, ग्रोथ टू मैच्योरिटी भी नहीं होगा, लेकिन ये फ्लावर को ग्रोथ करते हैं, ठीक है, फ्लावर में ये ग्रोथ करते हैं, साथ ही ये फूड डेवलपमेंट के लिए भी इथाइलिन का रोल होता है, ये इसके लिए भी रिस्पॉन्सिबल होते हैं। देन एब्सिशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, यानी कि पेड़ों से जो भी पत्ते होते हैं वे झड़ जाते हैं तो उनके लिए इथाइलिन रिस्पॉन्सिबल होते हैं। नेक्स्ट आगे दिया गया है एब्सिसिक एसिड, तो इसमें जर्मिनेशन होगा नहीं, ग्रोथ होंगे नहीं, फ्लावरिंग भी नहीं होगा, इनका भी ग्रोथ नहीं होगा, फ्रूट डेवलपमेंट भी नहीं होगा। इसमें ये दोनों चीज़ें होंगी, एक तो पेड़ों से जो भी लीव्स हैं उनको भी ये झाड़ देगा, साथ ही सीड डोमिनेंसी ऊपर में ही मैंने आप लोग को बता दिया था कि सीड को ये ग्रोथ नहीं होने देंगे, बढ़ने नहीं देंगे प्लांट के फॉर्म में। चलो आगे हम यहाँ पे Movement in Plants के बारे में पढ़ेंगे। प्लांट्स में मूवमेंट किस तरह से होता है, तो यहाँ पे हम दो टाइप्स के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, एक है ट्रॉपिक मूवमेंट और दूसरा है नेस्टिक मूवमेंट। ट्रॉपिक मूवमेंट को हम पहले ख़त्म कर लेते हैं, फिर हम इसके बाद नेस्टिक मूवमेंट में जाएंगे। तो ट्रॉपिक मूवमेंट क्या होता है, तो it is growth related movement. ये एक तरह का ग्रोथ रिलेटेड मूवमेंट होता है। जैसे एक सीड से पहले इस तरह का प्लांट बनेगा, फिर धीरे धीरे इस तरह से ग्रो होगा, बढ़ते जाएगा। तो ट्रॉपिक मूवमेंट हो गया growth related movement. In trophic movement response is slow. जो रिस्पॉन्स होता है वो बहुत स्लो होता है। आप देखते भी होंगे कि जो प्लांट ग्रो कर रहे हैं वो सडनली बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ जाते हैं, वो धीरे धीरे करके बढ़ते हैं, that is slow. And they are directional movement, इनका एक डायरेक्शन होता है, तो इस वजह से इनको डायरेक्शनल मूवमेंट भी कहते हैं। जैसे सीड्स जनरेट करता है, ग्रो होता है, यहाँ पे मैंने आप लोग को ऑलरेडी ये बता दिया है। आगे इसमें एक टर्म दिया गया है ट्रॉपिज्म, तो इसको देखते हैं और समझते हैं सारी चीज़ों को। लिखा गया है कि trophic movement is depend upon different types of stimulus. जो ट्रॉफिक मूवमेंट होते हैं वो डिपेंड करते हैं अलग-अलग टाइप के स्टिम्युलस पर। जैसे कि एग्जांपल समझो यहाँ पे दिया गया है कि प्लांट्स मूव टुवार्ड्स सनलाइट, जो लाइट है उसके टुवार्ड्स में जो प्लांट होते हैं वो मूव करते हैं। तो यहाँ पे जो लाइट है वो स्टिम्युलस है, लाइट जिधर गया प्लांट उधर मुड़ गया, तो यहाँ पे एक स्टिम्युलस हुआ जिसके अनुसार जो प्लांट था वो मूव किया। इसी तरह से अलग-अलग स्टिम्युलस होते हैं जिसके अनुसार ये जो भी, अ, प्लांट होते हैं वो मूव करते हैं। ठीक है, तो कौन-कौन से ऐसे ट्रॉपिज्म हैं, एक-एक करके हम उन ट्रॉपिज्म को समझेंगे। यहाँ पे हम लोग पांच ट्रॉपिज्म के बारे में पढ़ेंगे। So there are five types of tropism, यानी स्टिम्युलस किस तरह से हम लोग अभी देखेंगे, डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्टिम्युलस कौन-कौन से ऐसे होते हैं। So first one is phototropism. Phototropism इसमें किस तरह का मूवमेंट्स होता है, पहले भी मैंने ऊपर में भी आप लोग को बताया हुआ है कि मूवमेंट टुवार्ड्स लाइट, लाइट की तरफ ये मूव करेंगे जिधर लाइट होगा। ठीक है, तो फोटोट्रॉपिज्म जो मूवमेंट हुआ, देखो इधर लाइट है इधर की तरफ हुआ, ये ऊपर में लाइट है तो ऊपर की तरफ ये, अ, मूव कर रहा है। सेकेंड में दिया गया है हाइड्रोट्रॉपिज्म। हाइड्रोट्रॉपिज्म में क्या होता है कि जैसे कोई अगर प्लांट है तो उसका जो रूट है, ठीक है, वो जिधर वाटर रहेगा तो उधर की ओर ये आगे बढ़ते जाएगा, ठीक है, उधर की ओर ये मूव करेंगे। तो हाइड्रोट्रॉपिज्म में बस यही है कि जो रूट होता है वो वाटर की ओर मूव कर रहे होते हैं, मूवमेंट टुवार्ड्स वाटर, या फिर आप रिस्पॉन्स भी यहाँ लिख सकते हो, रिस्पॉन्स टुवार्ड्स वाटर।
नेक्स्ट आगे दिया गया है जियोट्रॉपिज्म। जियोट्रॉपिज्म क्या होता है, तो इसमें मूवमेंट के जगह पे रिस्पॉन्स कर देना, रिस्पॉन्स टुवार्ड्स ग्रेविटी, यानी ग्रेविटी के रिस्पॉन्स में प्लांट का ग्रो करना, ग्रेविटी के रिस्पॉन्स में प्लांट का ग्रो करना। अब देखो जो ग्रेविटी आपको पता ही होगा कि जैसे सपोज करो ये आसमान है तो ग्रेविटी ऊपर से नीचे की ओर ऐसे लग रहा है। अब इसमें जो ग्रोथ हो रहा है ऐसे हो रहा है और ऊपर से ग्रेविटी ऐसे आ रहा है, तो ये अपोजिट डायरेक्शन में ग्रेविटी लग रहा है, तो इसको हम बोलते हैं नेगेटिव जियोट्रॉपिज्म। वहीं अगर हम इस रूट का बात करें तो रूट जो हो रहा है इधर की ओर ही ग्रो ग्रो कर रहा है, ऐसे ग्रो कर रहा है, और ग्रेविटी भी ऐसी है, ठीक है। तो यहाँ पे ये पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म कहलाता है। ओके, चलो नेक्स्ट आगे देखते हैं थिग्मोट्रॉपिज्म को। तो दिया गया है कि मूवमेंट टुवार्ड्स टच, इसमें भी मूवमेंट के जगह पे रिस्पॉन्स कर देना, यानी कि टच के रिस्पॉन्स में प्लांट का ग्रो करना। हम जैसे क्लाइंबर्स का बात करें, जो मनी प्लांट होते हैं, मनी प्लांट को आप जिधर भी उसको आप रखोगे आप देखोगे कि उधर से ही वो बढ़ने शुरू हो जाते हैं। तो यहाँ पे वही चीज़ एग्जांपल देके समझाया गया है कि पहले जो जो भी यहाँ पे आपको ये दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, ये पहले नीचे की ओर होगा या फिर इधर उधर कहीं पर भी हो सकता है, लेकिन जैसे ही इस पर आगे का यहाँ पे लकड़ी डाल दिया गया तो यहाँ पे क्या किए, टच ही हुआ ये, तो अब ये इसी के थ्रू यहाँ से ये क्लाइंब करने शुरू कर देंगे। तो ये क्लाइंबर्स में देखा जाता है, जो क्लाइंबर प्लांट्स होते हैं जैसे मनी प्लांट्स में। नेक्स्ट लास्ट है चीमोट्रॉपिज्म। चीमोट्रॉपिज्म क्या होता है, तो मूवमेंट टुवार्ड्स केमिकल्स, फिर से वही है, मूवमेंट के जगह पे रिस्पॉन्स करना आपको, ठीक है, रिस्पॉन्स टुवार्ड्स केमिकल, केमिकल के रिस्पॉन्स में प्लांट का ग्रो करना। इसमें केमिकल कैसे मिलेंगे, तो देखो यहाँ पे ये एक हिबिस्कस का प्लांट लिया गया है, ये आप लोग को ज़्यादा अच्छे से नेक्स्ट चैप्टर आगे हम लोग आने वाला है हाउ डू ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस, उसमें ज़्यादा अच्छे से आपको ये पढ़ना है। जैसे आप लोग उसमें पढ़ोगे कि पॉलन ग्रेन्स जो होते हैं वो मेल पार्ट होते हैं और फीमेल पार्ट में यहाँ पे जो होता है ओवरीज होता है, ठीक है। तो ये जो पॉलन ग्रेन्स होते हैं जो कि मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है ये, और ये फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट ऑब्वियसली हम बोल सकते हैं। तो यहाँ पे एक केमिकल हो गया, यहाँ पे एक केमिकल हो गया, तो ये आपस में क्या हो रहा है, केमिकल के थ्रू यहाँ पे क्या हो रहा है कि रिस्पॉन्स होंगे, ठीक है। तो जो भी प्लांट ग्रो करते हैं वो केमिकल रिस्पॉन्स में होते हैं, दैट इज़ चीमोट्रोपिज्म। तो ये वाला आपका जो भी मूवमेंट था वो ख़त्म हो चुका है, ग्रोथ मूवमेंट आपका पूरा हो चुका है। नेक्स्ट आगे हम लोग देखने जा रहे हैं नेस्टिक मूवमेंट। ये क्या होते हैं, तो it is growth independent movement, मतलब ग्रोथ के वजह से मूवमेंट नहीं होगा, कि ऐसे नहीं कि ग्रोथ हो रहा है तो बस इसलिए मूवमेंट हो रहा है। हालांकि ग्रोथ इनमें भी होते हैं, ऐसा नहीं ग्रोथ नहीं होता है, लेकिन ग्रोथ इंडिपेंडेंट होते हैं, उनके भरोसे नहीं हो रहा है कि ग्रोथ हो रहा है तो अभी ये मूवमेंट होंगे। इसको आप डायरेक्टली छूते भी होगे, टच मी नॉट प्लांट, जिसको आप मिमो, मिमोसा प्लांट भी कहते होंगे, तो इसको जब आप टच करते हो तो ये सडनली क्या होता है, डाउन हो जाता है, इनके जो लीव्स होते हैं वो डाउन हो जाते हैं, ठीक है, ड्रॉप हो जाते हैं। तो ये independent movement, growth independent movement होते हैं।
In nastic movement response is quick, जैसे इसको हम टच किए तो ये तुरंत रिस्पॉन्स हुआ, तुरंत ये अपने लीव्स को ड्रॉप कर लेगा, तो ये क्विक रिस्पॉन्स करते हैं। They are not directional movement, इनका कोई डायरेक्शन नहीं होता है, ठीक है, जैसे मन करेगा वैसे ये, अ, ड्रॉप हो जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आगे है इसका एक एग्जाम्पल कि dropping of leaves of mimosa plant on touching. जैसे ही हम मिमोसा प्लांट को टच करते हैं तो ये ऑटोमेटिकली क्या होता है कि ये ड्रॉप हो जाते हैं उनके लीव्स। ये एक एग्जाम्पल हो गया। अच्छा, अब सवाल है कि वाई ड्रॉपिंग, क्यों ड्रॉप होता है? तो ये आपको पता ही है, हम लोग ऑलरेडी Life Process में पढ़ चुके हैं कि जो लीव्स है उसके ऊपर में स्टोमाटा प्रेजेंट रहता है, उनके गार्ड सेल्स होते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पे है, guard cell present in stomata, और उसके थ्रू क्या होता है कि वाटर रिलीज होता है, उस गार्ड सेल से वाटर रिलीज होता है, जिसके वजह से वो श्रिंक करते हैं, यानी सिकुड़ते हैं और फूलते हैं, स्वेल करते हैं। सो Chapter आप लोग का कंप्लीट हो जाता है। Best of luck for your exam. I hope chapter आपको पूरा समझ में आ गया होगा। अपने एग्जामिनेशन की अच्छे से और तैयारी करते रहो। नेक्स्ट वीडियो में आगे हम और भी इसी तरह से वीडियोज़ आप लोग के लिए लाते रहेंगे।